में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग CLASS 10 HINDI के मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन करने वाले हैं। हिंदी के जितने भी क्वेश्चन है आपके एग्जाम में पूछे गए हैं, पूरे साल की जितने भी तैयारी है, जितने भी OBJECTIVE क्वेश्चन है, मात्र हम उसको एक वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं। <clears throat> अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और मुझे आशा है कि आप लोग ये सारे प्रश्न कर लीजिएगा तो आपके एग्जाम में 100 में 100 आ जाएंगे। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं पहला नंबर प्रश्न से। ऑप्शन नंबर ए है भीमराव अंबेडकर के विख्यात भाषण एनिहिलेशन ऑफ कास्ट का हिंदी में रूपांतरण किसने किया है? ऑप्शन नंबर ए है ददई सिंह यादव, बी है ललन सिंह यादव, सी है रूपक सिंह यादव और डी है ललन सिंह यादव। एक बार तेजी में कमेंट कीजिए कि भीमराव अंबेडकर के विख्यात भाषण the annihilation of caste के रूपांतरण किसने किया है। बहुत ज़्यादा ये इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा गया है, तो एक बार सभी लोग तेजी में कमेंट कीजिए और बताइए कि आखिर किसने किया है रूपांतरण। शहजाद अंसारी, एमडी राजू, तारा प्रवीण, रियलमी रोहित राज। तेजी में कमेंट कीजिए, जितने भी आज हिंदी के सारे प्रश्नों को हम लोग खत्म करेंगे। तो पहला नंबर जो प्रश्न है इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर बी होगा। भीमराव अंबेडकर के the annihilation of caste जो एक भाषण है उसको हिंदी में रूपांतरण किसने किया है? तो ललन सिंह यादव ने। नेक्स्ट प्रश्न देखिएगा, नलिन बिलोचन शर्मा का जन्म कब हुआ था? ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और आपके एग्जाम में डायरेक्ट पूछेंगे। ऑप्शन नंबर ए 18 फरवरी 1916, बी है 14 जनवरी 1916, सी है 3 जनवरी 1916 और डी है 12 फरवरी 1916। शहजाद अंसारी ए, तारा प्रवीण ए, रूपाली बी। तो दो नंबर जो प्रश्न है इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर ए होगा। नलिन विलोचन शर्मा का जो जन्म है वो 18 फरवरी 1916 को हुआ था। चलिए नेक्स्ट प्रश्न हम लोग तीसरा नंबर देखेंगे। सेन साहब के कितनी लड़कियां हैं? सेन साहब की कितने लड़कियां हैं? ऑप्शन नंबर ए 2, बी 3, सी है 4, डी है 5। तेजी में एक बार कमेंट कीजिए कि सेन साहब की कितनी लड़कियां हैं। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और कई बार पूछा हुआ है। तेजी में कमेंट कीजिए सभी लोग कि सेन साहब की कितनी लड़कियां हैं। शहजाद अंसारी, तारा प्रवीण, खुशबू। तो तीसरा नंबर जो प्रश्न है इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर डी होगा, 5। ऑप्शन नंबर डी 5। आज जो है लाइव 4 बजे से 6 बजे तक होगा और जितने भी हिंदी के क्वेश्चन पूछे गए हैं ये सारे प्रश्नों को हम लोग खत्म कर देंगे। बस चलिए नेक्स्ट प्रश्न, अग्रजा शब्द में प्रत्यय ऑप्शन नंबर ए ग्रजा, बी है गर्जा, सी है अजा और डी है आ। और हो सकता है तो रात में, रात में 8 बजे से मैथ्स का लाइव लेंगे, ठीक है, मैथ्स का लाइव। तो अग्रजा शब्द में प्रत्यय कौन है? तो प्रत्यय हम उसको बोलते हैं जो कि बाद में लगता है और उपसर्ग को पहले। तो ऑप्शन नंबर ए है ग्रजा, ऑप्शन नंबर ए है ग्रजा, बी है गर्जा, सी है अजा और डी है आ।
तेजी में एक बार कमेंट कीजिए कि अग्रजा शब्द में प्रत्यय क्या है। VVI क्वेश्चन है। प्रत्यय से आपके पाँच नंबर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। तो जितने भी प्रत्यय में क्वेश्चन पूछे जाते हैं और जो इस बार के लिए इंपॉर्टेंट है, सारा प्रश्न आपको करवा देने वाले हैं। रूपाली बी बता रहे हैं। तेजी में कमेंट कीजिए कि अग्रजा शब्द में प्रत्यय क्या है। शहजाद अंसारी बी। तो अग्रजा शब्द में प्रत्यय क्या है? तो आ प्रत्यय है, ठीक है, आ प्रत्यय है। गलत है ये आंसर, गलत है। ऑप्शन नंबर डी ए होगा, ऑप्शन नंबर ए ग्रजा, ऑप्शन नंबर ए होगा, ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न, मदन किसका बेटा? ऑप्शन नंबर ए मुखर्जी साहब का, बी है सेन साहब का, सी है ड्राइवर का, डी है गिरधर लाल का। तेजी में एक बार कमेंट कीजिए कि मदन किसका बेटा? ऑप्शन नंबर ए मुखर्जी साहब, बी सेन साहब, सी ड्राइवर का, डी गिरधर लाल का। एक बार तेजी में सभी लोग कमेंट कीजिए। मैं थोड़ा मार्कर ले लेता हूँ, मार्कर यहाँ से मेन स्क्रीन से गायब हो गया है। <clears throat> एक मिनट, एक मिनट। <clears throat> तो मदन किसका बेटा था? ऑप्शन नंबर डी याद रखिएगा, गिरधर लाल का। गिरधर लाल का मदन जो है गिरधर लाल का बेटा था। नेक्स्ट देखिए, महारानी विक्टोरिया के द्वारा किसे नाइट की उपाधि प्रदान की गई थी? ये प्रश्न बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Option number A Yatindra Mishra, B है मैक्स मुलर, सी महात्मा गांधी, डी है भवानी शंकर त्रिवेदी। तेजी में एक बार कमेंट कीजिएगा कि महारानी विक्टोरिया को नाइट की उपाधि की प्रदान कब की गई थी। तेजी में एक बार कमेंट करें सभी लोग, तेजी में कमेंट कीजिए कि महारानी विक्टोरिया के द्वारा किसे नाइट की उपाधि प्रदान की गई थी। तो छह नंबर जो प्रश्न है इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर बी याद रखिएगा, महारानी विक्टोरिया द्वारा किसे नाइट की उपाधि, तो Max Muller, Max Muller answer याद रखा है, रखना है। नेक्स्ट देखिए, हिंदी कविता में प्रपद्यवाद के प्रवर्तक कौन है? Option number A Max Muller, B है नलिन विलोचन शर्मा, सी अशोक वाजपेयी, डी अमरकांत। ये प्रश्न आपके एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट और VVI है, डायरेक्ट आपके एग्जाम में हंड्रेड परसेंट ये पूछा जाएगा। ये नन हिंदी नहीं है, ठीक है, नन हिंदी नहीं है। हिंदी कविता में प्रपद्यवाद के प्रवर्तक कौन? Option number A Max Muller, B Nalin Vilochan Sharma, C Ashok Vajpayee, D Amarkant. एक बार तेजी में कमेंट कीजिएगा।
रूपाली बी बता रहे, खुशबू डी बता रहे हैं। तो सात नंबर प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ठीक है। हिंदी कविता में प्रपद्यवाद के प्रवर्तक कौन है? तो नलिन विलोचन शर्मा। ये प्रश्न बहुत बार पूछा गया है तो इसको याद रखिएगा, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट देखिए, आत्मसात शब्द में प्रत्यय कौन है? ऑप्शन नंबर ए सात, बी तम सात, सी है त और डी है अ। तो प्रत्यय जो होता है वह बाद में लगता है। प्रत्यय क्या होता है? बाद में लगता है। कहाँ पर? तो बाद में, याद रखना है कहाँ पर? बाद में। उपसर्ग कहाँ पर लगता है? तो पहले। तेजी में एक बार कमेंट कीजिए। शहजाद अंसारी, बी राजू। ये नन हिंदी का नहीं है, ठीक है, नन हिंदी का नहीं है। आप लोग मुझे फोटो खींच कर भेजिएगा, ठीक है, मैं उससे पढ़ा दूंगा। नन हिंदी का नहीं है। तो आत्मसात शब्द में प्रत्यय कौन है? तो ऑप्शन नंबर ए याद रखिएगा, सात। सात जो है प्रत्यय है। नेक्स्ट देखिए नौ नंबर, विचार और वितर्क किस लेखक की रचना है? Option number A Hazari Prasad Dwivedi, B Mahatma Gandhi, C Gunakar Mule, D Yatindra Mishra. तब तक आप लोगों को क्या करना है, जो पुराना वीडियो चैनल पर डाला हुआ है, प्लेलिस्ट बना हुआ है, जाइए सारा वीडियो उसमें से जो जो वीडियो नहीं देखे हैं वो सारा वीडियो को देख लीजिएगा, ठीक है। जितना भी जो है वो वीडियो आप लोग पुराना प्लेलिस्ट बना हुआ है, साइंस का चैप्टर भी है, सामाजिक विज्ञान का भी है, मैथ्स का जो वीडियो नहीं देखे हैं वो सारा वीडियो ज़्यादा कर देखिए, कमेंट कीजिएगा सारे लोग। इस प्रश्न का विचार और वितर्क के लेखक कौन है? तो नौ नंबर का ऑप्शन नंबर ए होगा, हजारी प्रसाद द्विवेदी जी जो है विचार और वितर्क के लेखक के रचनाकार है। नेक्स्ट, नाखून बार बार काटते रहना और अलंकृत करते रहना निरूपित करता है किस चीज़ को? ऑप्शन नंबर ए है सौंदर्य बोध को, और सौंदर्य बोध और सांस्कृतिक चेतना को, बी है सुंदरता बढ़ाने को, सी है अच्छे व्यवहार को, और डी है सुंदरता और स्वास्थ्य पर ध्यान देने को। तेजी में एक बार कमेंट कीजिए कि क्या होगा। नाखून बार बार काटते और अलंकृत करना निरूपित किस चीज़ को करता है? एमडी राजू, रियलमी रोहित राज यानी कि खुशबू जी, रूपाली, सभी लोगों का कमेंट आ रहा है। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा नाखून बार बार काटते रहना सौंदर्य बोध और सांस्कृतिक चेतना का निरूपित करता है, याद रखिएगा। नेक्स्ट देखिए ग्यारह नंबर प्रश्न, घृणा शब्द का विलोम क्या है? देखिए व्याकरण दोनों का भी सेम है, नन हिंदी हो या हिंदी, व्याकरण दोनों में सेम पढ़ना है तो पढ़ सकते हैं, व्याकरण अगर पढ़ना है तो। तो घृणा शब्द का विलोम क्या है? ऑप्शन नंबर ए नफरत, बी प्रेम, सी है सहयोग, डी है सत्कार। आप लोग के लिए पूरा एक व्याकरण का सीरीज लाएंगे, नन हिंदी हो या हिंदी, सभी वो जितने भी क्वेश्चन करवाएंगे प्रत्यय, संज्ञा, सर्वनाम सारे पढ़ लीजिएगा।
तो घृणा शब्द में, घृणा शब्द का विलोम क्या है? रियल मी रोहित राज, एमडी राजू, रूपाली। तो ये प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। घृणा मतलब होता है क्या? घृणा मतलब नफरत करना होता है, ठीक है। तो घृणा का क्या होता है? तो प्रेम, ऑप्शन नंबर बी याद रखिएगा, बी। नेक्स्ट देखिए, हवा शब्द का लिंग निर्णय करना है। हवा स्त्रीलिंग है या पुल्लिंग? ऑप्शन नंबर ए स्त्रीलिंग, बी पुल्लिंग, सी उभयलिंग, डी इनमें से कोई नहीं। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप लोग के गांव में भी पूछ देता है कि हवा बहता है या बहती है, वहाँ पर तो पूछता ही पूछता है। गांव में बहुत से लोग पूछ देते तो बहुत से बच्चा बोलते हैं कि ना हवा बहती है ना बहता, बस बह, तो वो वाला बात नहीं करना है, ठीक है। बताइए फिलहाल कि हवा शब्द का लिंग कौन है? राजू का जवाब आ चुका है, प्रिंस रूपाली का जवाब आ चुका है। देखिए तो बारह नंबर प्रश्न बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ऑप्शन नंबर ए याद रखिएगा, हवा स्त्रीलिंग है, यानी कि अगर पूछेगा हवा बहता है या बहती है तो बताइएगा क्या हवा बहती है। नेक्स्ट तेरह नंबर प्रश्न, कुल चार आदमी है, रेखांकित कौन पदबंध है? कुल चार, देखिए यहाँ पर तो रेखांकित नहीं करना भूल गए हैं तो इसको छोड़ देते हैं, ठीक है। यहाँ पर ये गलत हो गया है क्वेश्चन हमसे। नेक्स्ट, उसने अपने मित्र का पुस्तकालय खरीदा, क्या है? खरीदा वाक्य क्या? ऑप्शन नंबर ए मिश्र वाक्य, बी सरल वाक्य, सी संयुक्त वाक्य, डी इनमें से कोई नहीं। एक बार तेजी में बताइएगा, उसने अपने पुत्र का पुस्तकालय खरीदा, वाक्य क्या है? मात्र हम लोग दो घंटा में हिंदी में जितने भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं सारे प्रश्नों को देख लेने वाले हैं, तो एक बार तेजी में कमेंट करते रहिए। उसने अपने मित्र का पुस्तकालय खरीदा, वाक्य क्या है? और कल जो होगा संस्कृत का लाइव होगा, संस्कृत का भी होगा, मैथ का भी होगा। कल कल संस्कृत मैथ और छोटा छोटा वीडियो सात बजे दस बजे अपलोड होगा। तो उसने अपने मित्र मित्र का पुस्तकालय खरीदा, यानी कि पुस्तक खरीदा, कैसा वाक्य है? तो सरल वाक्य याद रखिएगा। नेक्स्ट देखिए पंद्रह नंबर प्रश्न, नक्षत्र लोक किस लेखक की कृति है? Option number A Vinod Kumar Shukla, B Gunakar Mule, C है हजारी प्रसाद द्विवेदी जी, डी है मैक्स मूलर। WhatsApp group में सभी लोग जरूर ज्वाइन हो जाइएगा। अभी तो अभी तक आशा है कि आप लोग सभी लोग जरूर ज्वाइन हो गए होंगे, नहीं ज्वाइन हुए तो एक बार नंबर मैं लिख देता हूँ, अभी तक नहीं बताया था, तो ये नंबर है मेरा, नंबर नोट कर लीजिएगा और ज्वाइन हो जाइएगा सभी लोग। चौरानवे सात सौ बत्तीस चौवन जीरो उनासी, सचिन सर नाम सेव कर लेना है, सचिन सर। रात में भी होगा शहजाद अंसारी जी क्लास, कोशिश करेंगे आठ बजे से आप लोगों का कुछ आधा या एक घंटा का मैथ्स का LIVE CLASS ले ले, ठीक है।
अभी मात्र दो घंटा लाइव होगा, इसमें पूरा हिंदी कंप्लीट कराएँगे, ठीक है, दो घंटा। और व्याकरण के लिए आप लोग के लिए अलग से भी टॉपिक लाएँगे, व्याकरण का अलग से वीडियो रहेगा, उसमें हिंदी नॉन हिंदी जो है सब पढ़ सकते हैं। तो नक्षत्र लोक किसकी कृति है, ये प्रश्न पूछा गया है, तो गुणाकर मूले जी का है। ऑप्शन नंबर बी याद रखिएगा, नक्षत्र लोक किसकी कृति है, रचना है, तो गुणाकर मूले। नेक्स्ट, जिसकी उपमा दी जाए उसके लिए एक शब्द क्या है? ऑप्शन नंबर ए उपमान, बी उपाधि, सी उपहार, डी है उपमय। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये। जिसकी उपमा दी जाए, ऑप्शन नंबर ए उपमान, बी उपाधि, सी उपहार, डी उपमय। एक बार तेजी में कमेंट कीजिए, जिसकी उपमा दी जाए उसे हम लोग क्या कहते हैं? तेजी में उपमा अलंकार आप लोग पढ़े होंगे, उपमा अलंकार। उपमा अलंकार ऐसा होता है जैसे कि आ, एक उदाहरण देते हैं, चाँद सा मुख तेरा, यानी कि देखिए उपमा दिया गया कि चाँद के जैसा जो है उसका मुख है, ठीक है। देखिए सोलह नंबर प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? उपमा अलंकार। तो ऑप्शन नंबर डी याद रखिएगा, उपमा अलंकार जिसकी उपमा दी जाए उसे हम लोग उपमई बोलते हैं, ठीक है। जिसकी उपमा दी जाती है उसे हम लोग उपमई बोलते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट और VVI है आपके एग्जाम के लिए, डायरेक्ट आपके एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन आते हैं। सत्रह नंबर प्रश्न, मराठी भाषा की लिपि क्या है? Option number A Kharosthi, B है प्राकृत लिपि, सी है नागरी लिपि और डी है देवनागरी लिपि। रिजल्ट मेरा फर्स्ट क्लास एट्टी पर एट्टी वन परसेंट है, ठीक है, eighty one percent, eighty one पर eighty one point two five percent. Marathi भाषा की लिपि क्या है? Option number A Kharosthi, B Prakrit, C Nagari और डी है देवनागरी। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये प्रश्न, तो एक बार कमेंट कीजिए और बताइएगा कि मराठी भाषा की लिपि क्या है। तेजी में सभी लोग, ये आपके एग्जाम में पूछा जाएगा मराठी भाषा की लिपि। रूपाली, रोहित राज यानी कि खुशबू जी। तो सत्रह नंबर प्रश्न का आंसर आप लोग याद रखिएगा डी देवनागरी लिपि, देवनागरी इसका सही जवाब होगा। अठारह नंबर प्रश्न देखिए, धार नगरी के कौन परमार शासक विधानुरागी थे? Option number A Mahendrapal, B Bhoj, C Mihir Bhoj और डी है अमोघ वर्ष। ये प्रश्न बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो एक बार बताइएगा कि धारा नगरी के कौन परमार शासक विधानुरागी थे। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो एक बार कमेंट कीजिए और बताइएगा कि धारा नगरी के कौन परमार शासक विधानुरागी थे। रूपाली बी बता रहे हैं, खुशबू जी सी, रोहित सी। अठारह का सही जवाब होगा option number B, option number B इसका सही जवाब हो जाएगा। रूपाली का बिल्कुल सही जवाब है, ठीक है। धारा नगरी के कौन परमार शासक जो है विधानुरागी थे? तो भोज याद रखना है, भोज। नेक्स्ट प्रश्न देखिए उन्नीस नंबर, महाविद्यालय नामक कहानी संग्रह किनकी रचना है? Option number A Mahatma Gandhi, B है अमरकांत, सी है विनोद कुमार शुक्ल और डी है मैक्स मुलर। एक बार तेजी में कमेंट कीजिए इस प्रश्न का। ये प्रश्न जो है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट और VVI है कि महाविद्यालय नामक कहानी संग्रह किनकी रचना है। Option number A Mahatma Gandhi, B Amarkant, C है विनोद कुमार शुक्ल, डी है मैक्स मुलर। तेजी में कमेंट करिए और बताइए कि आखिर महाविद्यालय नामक कहानी संग्रह किन की रचना है। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, तो तेजी में एक बार कमेंट कीजिए सभी लोग। चलिए बहुत अच्छा। उन्नीस नंबर प्रश्न का सही जवाब option number C Vinod Kumar Shukla. Vinod Kumar Shukla इसका सही जवाब होगा, रूपाली का सही है। नेक्स्ट नेक्स्ट प्रश्न देखिए, बहादुर की माँ गुस्से से पागल क्यों हो गई थी? ऑप्शन नंबर ए बहादुर ने भैंस को मारा था, बी बहादुर ने कुत्ते को मारा था, सी बहादुर ने बिल्ली को मारा था, डी बहादुर माँ का काम नहीं करता था। एक बार तेजी में बताइएगा, बहादुर की माँ गुस्से से पागल क्यों हो गई थी? बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एक बार तेजी में बताइए सभी लोग कि बहादुर की माँ गुस्से से पागल क्यों हो गई थी। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, तो एक बार तेजी में कमेंट कीजिए और बताइए सभी लोग। रूपाली डी। बीस नंबर प्रश्न का सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए बहादुर ने भैंस को मारा था, इसलिए बहादुर की माँ गुस्से से पागल हो गई थी। नेक्स्ट देखिएगा इक्कीस नंबर, किसने सोवियत संघ पर आक्रमण किया? ऑप्शन नंबर ए महारानी Victoria, B Hitler, C Putin, D Lenin. ये VVI है, एक बार तेजी में कमेंट कीजिए और बताइए कि आखिर किसने सोवियत संघ पर आक्रमण किया। ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न है, कई बार पूछा गया है। तो एक बार तेजी में कमेंट कीजिए सभी लोग और बताइए कि किसने सोवियत संघ पर आक्रमण किया। तो इक्कीस नंबर प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर बी हिटलर ने क्या किया था? सोवियत संघ पर आक्रमण किया था। नेक्स्ट देखिएगा, यदि मनुष्य की परिस्थिति का नियामक नहीं है तो परिस्थितियां भी मनुष्य की नियामक, मनुष्य की क्या नहीं है? तो मनुष्य की नियामक नहीं है। अगर परिस्थिति जो है मनुष्य की नियामक नहीं है तो परिस्थितियां भी जो होगा मनुष्य की नियामक नहीं। ऑप्शन नंबर बी याद रखिएगा। नेक्स्ट देखिए सभी लोग, गुदरी का लाल मुहावरा का अर्थ क्या है? ऑप्शन नंबर ए लाल रंग की गुदरी, बी है गरीब के घर में गुणवान का उत्पन्न होना, सी है गुदरी में बालक का सुलाना, डी है लाल गुदरी बनना। तेजी में एक बार कमेंट कीजिए कि गुदरी का लाल मुहावरे का अर्थ क्या है। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा गया है। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी गरीब के घर में जो है गुणवान उत्पन्न होना। ऑप्शन नंबर बी याद रखिएगा, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है।
रूपाली का बिल्कुल सही जवाब है। तेजी में देखिए सभी लोग, नेक्स्ट प्रश्न बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। गणेश शब्द का पर्यायवाची option number A Lambodar, B Madhava, B है यातुधान और डी है सैंधव। तेजी में कमेंट कीजिए, प्रश्न बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट कि गणेश शब्द का पर्यायवाची क्या होगा। Option number A Lambodar, B Madhava, C है यातुधान, डी है सैंधव। तेजी में, तेजी में कमेंट करते रहना सभी को। और जो लोग नए हैं व्हाट्सएप ग्रुप में वैसे ज्वाइन हो जाइएगा, वहीं पर आपको फ्री पीडीएफ नोट्स और वायरल क्वेश्चंस मिलने वाले हैं। चौरानवे सात सौ बत्तीस चौवन जीरो उनासी। तो गणेश शब्द का पर्यायवाची क्या होता है? तो लंबोदर याद रखना है, लंबोदर। नेक्स्ट देखिए पच्चीस नंबर, प्रतिदिन शब्द कौन सा समास है? ऑप्शन नंबर ए तत्पुरुष, बी कर्मधारय, सी द्विगु, डी है अव्ययी भाव। एक बार तेजी में कमेंट कीजिए और बताइए कि प्रतिदिन शब्द में कौन सा समास है। प्रतिदिन क्या है? तो अव्यय है, तो यह अव्ययी भाव सही समास हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, यशोधरा शब्द का संधि विच्छेद है। ऑप्शन नंबर ए यशः प्लस धरा, बी है यशो प्लस धरा, सी है य प्लस सोधरा और डी है यशोध प्लस रा। एक बार तेजी में कमेंट कीजिएगा और बताइएगा यशोधरा शब्द का संधि विच्छेद क्या होगा, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो तेजी में एक बार कमेंट कीजिए और बताइएगा यशोधरा शब्द का संधि विच्छेद क्या होगा, तेजी में। तो 26 नंबर प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर ए याद रखिएगा, ये स प्लस धरा, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट और VVI है। नेक्स्ट सत्ताईस नंबर, इनमें से शुद्ध वाक्य कौन है? ऑप्शन नंबर ए शब्द तो केवल संकेत मात्र है, बी शब्द तो केवल संकेत है, सी शब्द तो केवल संकेत मात्र ही है, डी इनमें से कोई नहीं। तो तेजी में कमेंट कीजिए इसमें से शुद्ध वाक्य कौन है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एक बार तेजी में कमेंट कीजिएगा और बताइएगा इनमें शुद्ध वाक्य कौन है। रूपाली का कमेंट आ रहा है। सत्ताईस का सही जवाब ऑप्शन नंबर डी याद रखिएगा, इनमें से कोई नहीं। कवि घनानंद किस बादशाह के यहाँ मीर मुंशी का काम करते थे? मीर मुंशी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट और VVI. Option number A Humayun, B है मोहम्मद शाह रंगीले, सी है बाबर, डी है अकबर। एक बार तेजी में कमेंट कीजिए और बताइए कि कवि घनानंद किस बादशाह के यहाँ मीर मुंशी का काम करते थे, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इस प्रश्न का आंसर याद रखिएगा option number B Mohammad Shah Rangile के यहाँ कवि घनानंद जो है मीर मुंशी का काम करते थे। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा।
जन्म के छह घंटे बाद किनकी माता का देहांत हो गया था? मोस्ट VVI क्वेश्चन और कई बार पूछा हुआ। Option number A Guru Nanak, B है सुमित्रा नंदन पंत, सी है रामधारी सिंह दिनकर और डी है प्रेमघन। एक बार तेजी में कमेंट कीजिए और बताइएगा कि जन्म के छह घंटे बाद किनकी माता का देहांत हो गया। उनतीस नंबर प्रश्न का आंसर आप लोग याद रखिएगा, जन्म के छह घंटे बाद जो है किसका देहांत हो गया? तो सुमित्रा नंदन पंत जी का जो है माता का देहांत हो गया। सुमित्रा नंदन पंत की माता जी का, सॉरी, सुमित्रा नंदन पंत की मृत्यु कार दुर्घटना में हुआ था, ये भी याद रखिएगा। नेक्स्ट देखिए सभी लोग, तीस नंबर, फावड़े और हल राजदंड बनने को है, यह पंक्ति किस पंक्ति किस कविता की? ऑप्शन नंबर ए जनतंत्र का जन्म, बी है स्वदेशी, सी है हिरोशिमा, डी है भारत माता। ये प्रश्न बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट और VVI है, तो एक बार कमेंट कीजिए और बताइएगा फावड़े और हल राजदंड बनने को है, यह किस पंक्ति कविता का है? तो तेजी में एक बार बताइए आखिर क्या इसका जवाब होगा। देखिए तो इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, जनतंत्र का जन्म। ऑप्शन नंबर ए याद रखिएगा। नेक्स्ट देखिए, एक वृक्ष की हत्या कविता किसकी रचना है? Option number A Raskhan, B Agyey, C Kunwar Narayan, D Jibanananda Das. VVI question है, तो बताइए कि एक वृक्ष की हत्या कविता किसकी रचना है। एक बार तेजी में कमेंट कीजिएगा और अपने सभी दोस्तों में भी शेयर कर दीजिएगा। रूपाली सी। तो इकतीस नंबर प्रश्न का सही जवाब option number C Kunwar Narayan इसका बिल्कुल सही जवाब होगा। बत्तीस, वीरेंद्र डंगवाल का पहला कविता संग्रह ऑप्शन नंबर ए दुष्चक्र में सन्नाटा, बी है इसी दुनिया में, सी है देशांतर, डी है भग्नदूत। तो ये VVI क्वेश्चन है, एक बार बताइए कि वीरेंद्र डंगवाल का पहला कविता संग्रह कौन सा है।
चलिए नेक्स्ट, तो बीरेन डेंगवाल का पहला कविता संग्रह क्या है? इसी दुनिया में, ऑप्शन नंबर बी याद रखिएगा। नेक्स्ट, प्राकृतिक सौंदर्य की कविता के लिए विख्यात कवि है। Option number A Ramdhari Singh Dinkar, B Sumitra Nandan Pant, C Guru Guru Nanak, D Premghan. एक बार तेजी में कमेंट कीजिएगा, प्राकृतिक सौंदर्य की कविता के लिए विख्यात कवि, तो इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर बी याद रखिएगा, सुमित्रा नंदन पंत। नेक्स्ट देखिए चौंतीस नंबर प्रश्न, किस कवि ने वर्ण आश्रम व्यवस्था और कर्म कांड का विरोध करके निर्गुण ब्रह्म की भक्ति का प्रचार किया? तो ऑप्शन नंबर डी, देखिए गुरु नानक याद रखना है इस प्रश्न में, गुरु नानक जी ने। नेक्स्ट देखिए पैंतीस नंबर, नगर संवेदना के कवि है। ऑप्शन नंबर ए साही बादशाह अज्ञेय, बी है बीरेन डेंगवाल, सी है कुंवर नारायण, डी है सुमित्रा नंदन पंत। तो ये प्रश्न जो है आपके एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और कई बार पूछा गया है। ये प्रश्न 2019 में भी पूछा था कि नगर संवेदना के कवि कौन है। ऑप्शन नंबर सी याद रखना, ठीक है, कुंवर नारायण। कुंवर नारायण जो है नगर संवेदना के कवि है। छत्तीस नंबर प्रश्न, दुर्दांत मानवीय विभीषिका का चित्रण करने वाली कविता है। Option number A Hiroshima, B Swadeshi, C है भारत माता, डी है जनतंत्र का जन्म। एक बार तेजी में कमेंट कीजिएगा कि दुर्दांत मानवीय विभीषिका का चित्रण करने वाली कविता कौन सा है। तेजी में सत्यम डी बता रहे हैं, रूप रूपाली का भी जवाब आ चुका है, बी बता रहे हैं। तो दुर्दांत मानवीय विभीषिका का चित्रण करने वाली कविता ऑप्शन नंबर ए हिरोशिमा याद रखिएगा, हिरोशिमा। चैनल पे नए होंगे सत्यम जी तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। नेक्स्ट देखिए सैंतीस नंबर, गुरु नानक के पद। ऑप्शन नंबर ए राम भक्ति में गीत, सॉरी गुरु नानक के पद क्या है? ऑप्शन नंबर ए राम भक्ति में गीत, बी है प्रेम एवं भक्ति के मधुर गीत, सी है सूफी गीत, डी है कृष्ण भक्ति में गीत। एक बार तेजी में कमेंट कीजिएगा और बताइएगा कि गुरु नानक के पद कौन है। तेजी में कमेंट करना है और बताना है कि गुरु नानक के पद कौन है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और आपके एग्जाम में ये प्रश्न पूछे हुए हैं। 2017 में भी ये प्रश्न आया हुआ था, 2013 का ये प्रश्न है और ये 2000 लास्ट में 21 में पूछा हुआ प्रश्न है। इतने सालों में ये प्रश्न पूछा गया है। तो गुरु नानक के पद क्या है? तो ऑप्शन नंबर ए राम भक्ति में गीत याद रखिएगा। नेक्स्ट देखिए अड़तीस नंबर, रसखान द्वारा कृष्ण लीला का गान किया गया। जो रसखान है उसके द्वारा कृष्ण लीला का गान किया गया। ऑप्शन नंबर ए पदों में, बी है धनाक्षरी में, सी है दोहों में और डी है सवैयों में। तेजी में कमेंट करना है और बताना है कि रसखान द्वारा कृष्ण लीला का गान किया गया कब।
तो इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, धनाक्षरी में रसखान द्वारा जो है कृष्ण लीला का गान किया गया। नेक्स्ट देखिएगा उनचालीस, कवि प्रेमघन द्वारा अधिकांश काव्य रचना किस भाषा में की गई? Option number A Sanskrit, B Braj भाषा और अवधी, सी है हिंदी, डी है उड़िया। तेजी में सभी लोग कमेंट करते रहिएगा और बताइएगा आखिर क्या इसका जवाब होगा। उनचालीस का सही जवाब ऑप्शन नंबर बी ब्रज भाषा और अवधी याद रखना है। नेक्स्ट देखिए चालीस नंबर, स्वर्ण किरण किस कवि की रचना है? Option number A Kunwar Narayan, B Ramdhari Singh Dinkar, C Sumitra Nandan Pant और डी है गुरु गुरु नानक। तेजी में कमेंट कीजिए सभी लोग। चलिए तो इस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर सी याद रखिएगा, स्वर्ण किरण किनकी रचना है? तो सुमित्रा नंदन पंत जी का। नेक्स्ट, आत्मजयी नामक प्रबंध काव्य किस कवि द्वारा लिखा गया है? Option number A Guru Nanak, B है वीरेंद्र डंगवाल, सी है कुंवर नारायण और डी है प्रेमघन। एक बार तेजी में कमेंट कीजिए सभी लोग कि आत्मजयी नामक प्रबंध काव्य किस कवि द्वारा लिखा गया है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इकतालीस का सही जवाब याद रखिएगा कि कुंवर नारायण जी द्वारा किया गया है। नेक्स्ट बयालीस नंबर प्रश्न, आधुनिक साहित्य में एक प्रतिभा थी, अरे प्रतिभा कौन थे? ऑप्शन नंबर ए सही वात्स्यायन अज्ञेय, बी रहीम और सी है कबीर और डी है सुमित्रा नंदन पंत। तो एक बार तेजी में कमेंट कीजिएगा सभी लोग और बताइएगा कि आधुनिक साहित्य में एक प्रमुख प्रतिभा कौन थे? रूपाली बी। तो बयालीस नंबर प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर ए याद रखिएगा। आधुनिक साहित्य में एक प्र, प्रमुख प्रतिभा कौन थे? तो सही वात्स्यायन अज्ञेय यानी कि सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय। तैंतालीस नंबर प्रश्न, किसने जिंदगी में पहली बार अस्पताल का विरोध नहीं किया? Option number A Mangu, B Kusum और सी है मैट्रन, डी है माँ। तेजी में कमेंट कर दीजिए सभी लोग। तो तैंतालीस नंबर प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर डी माँ याद रखिएगा, माँ ने नहीं किया था। चौवालीस नंबर, माँ रात में कितने बजे हॉस्पिटल से लौटकर घर आई? ऑप्शन नंबर ए पौने ग्यारह बजे, बी है सात बजे और सी दस बजे, डी है ग्यारह बजे। तेजी में कमेंट कीजिएगा सभी लोग कि माँ रात में कितने बजे हॉस्पिटल से लौट कर घर आई। तेजी में कमेंट करते रहना है। चौवालीस का सही जवाब ऑप्शन नंबर डी ग्यारह बजे याद रखिएगा। गांव में जुआरी किस्म का व्यक्ति कौन था? गांव में जुआरी किस्म का व्यक्ति कौन था? ऑप्शन नंबर ए मगम्बा का बेटा, बी है मगम्बा का पति, सी है रंगप्पा, डी है रंगप्पा का भाई। एक बार तेजी में कमेंट कीजिएगा। रोहित रियलमी रोहित राज सत्यम प्रिंस। चलिए 45 नंबर प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर सी याद रखिएगा। गांव में जुआरी किस्म के व्यक्ति कौन थे? तो रंगप्पा। छियालीस नंबर प्रश्न, सातकोरी होता किस भाषा के प्रमुख कथाकार है? देखिए इस बार के लिए प्रश्न बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। Option number A Bangla, B Odia, C Hindi और डी है संस्कृत। तेजी में एक बार कमेंट कीजिएगा, सातकोरी होता किस भाषा के प्रमुख कथाकार है? Option number A Bangla, B Odia, C Hindi, D Sanskrit. तेजी में रूपाली बी, रोहित डी। तो इस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर बी याद रखिएगा।
सातकोरी होता जो है प्रमुख कवि किसके थे? तो उड़िया के। सैंतालीस, देवी नदी बाँध के नीचे किसका घर था? देवी नदी बाँध के नीचे किसका घर था? Option number A tehsildar, B है सरपंच, सी है लक्ष्मी और डी है गुणानिधि। तेजी में एक बार कमेंट कीजिए और बताइए कि देवी नाथ, देवी नदी बाँध के नीचे किसका घर था? रूपाली का जवाब आ चुका है। देखिए सैंतालीस नंबर जो प्रश्न है ये भी आपकी एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर सी होगा। लक्ष्मी का जो घर है देवी नदी बाँध के नीचे है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये प्रश्न था। नेक्स्ट देखिए, मंगू के अलावा माँ के कितने संतानें थी? तो ये प्रश्न आप लोग एक बार देख लीजिए, स्क्रीनशॉट मारना तो मार लीजिए, नहीं तो याद कर लीजिए, प्रश्न बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मंगू के अलावा जो है उसकी माँ के कितने संतानें थी? ऑप्शन नंबर ए दो, बी तीन, सी चार, डी पाँच। मंगू को छोड़कर मंगू के कित माता की कितने संतानें थी? चलिए तो अड़तालीस नंबर प्रश्न का आप लोग आंसर याद रखिएगा बी, ऑप्शन नंबर बी याद रखिएगा तीन। उनचास नंबर, किसने सीता को रसमलाई भेजी? किसने सीता को रसमलाई भेजी? Option number A Pushpa, B Narayan, C Radha, D Bhanwari. तेजी तेजी में एक बार कमेंट कीजिए और बताइए कि किसने सीता को रसमलाई भेजी। तो ऑप्शन नंबर ए है पुष्पा, नारायण, राधा और डी भंवरी। उनचास का सही जवाब ऑप्शन नंबर डी याद रखिएगा, किसने? तो भंवरी ने सीता को रसमलाई भेजी। नेक्स्ट देखिए, सीता के बड़े लड़का का क्या नाम था? Option number A Kailash, B Hulas, C Vikas, D Subhash. ये प्रश्न इंपोर्टेंट है इस बार के लिए, तो एक बार बताइए कि सीता के बड़े लड़के का नाम क्या था। तेजी में कमेंट करते रहना है सभी को। ऑप्शन नंबर ए याद रखिएगा, ठीक है। सीता के बड़े लड़के का नाम क्या था? तो कैलाश, कैलाश याद रखना है। नेक्स्ट देखिए, सुजाता के कितनी कृतियां प्रकाशित हो चुकी है? ऑप्शन नंबर ए बीस से अधिक, बी है पच्चीस से अधिक, सी है अठारह से अधिक और डी है सत्रह से अधिक। तो तेजी में एक बार कमेंट कीजिए और बताइए कि सुजाता की कितनी कृति जो है प्रकाशित हो चुकी है। आंसर याद रखिएगा ऑप्शन नंबर बी पच्चीस से अधिक। और आज के इस वीडियो में हम लोग हिंदी के मोस्ट इंपोर्टेंट जितने भी क्वेश्चन करवाने वाले हैं डायरेक्ट आपके एग्जाम में ही आएगा। नगर कहानी के अनुवादक कौन है? तो श्रीनिवास, ऑप्शन नंबर ए याद रखिएगा, कौन? तो श्रीनिवास। नेक्स्ट देखिए तिरपन नंबर, अनुज का स्त्रीलिंग रूप क्या है? Option number A Anuja, B Anuji, C है अनुजई और डी है अनुजी। तेजी में एक बार कमेंट कीजिए, तब तक मैं मेन स्क्रीन पे मार्कर ले रहा हूँ, यहाँ से गायब हो गया है।
देखिए तो तिरपन का आप लोग आंसर याद रखिएगा। अनुज का स्त्रीलिंग रूप क्या होता है? तो अनुजा याद रखना है, स्त्रीलिंग पूछा है, ठीक है। अनुज का स्त्रीलिंग अनुजा होता है। नेक्स्ट देखिए चौवन नंबर, इनमें से शुद्ध शब्द कौन है? ऑप्शन नंबर ए अधीन, बी अधीन और सी है अधीन, डी है अधीन। VVI क्वेश्चन है, तो शुद्ध शब्द कौन है इसमें? ऑप्शन नंबर बी, ये अधीन, किसी के अंदर जो बोलते हैं सो ये अधीन है, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी सही है। नेक्स्ट देखिए पचपन नंबर प्रश्न, दास शब्द का पर्यायवाची क्या है? पर्यायवाची याद कर लीजिएगा, ये प्रश्न पूछेगा आपके एग्जाम में डायरेक्ट। ऑप्शन नंबर ए चाकर, बी अमर, सी कलत्र, डी आसुक। तो दास शब्द का जो पर्यायवाची होता है क्या होता है? तो चाकर। दास यानी कि नौकर, आप लोग सिंपल याद रखिए, नौकर, नौकर, नौकर चाकर बोलते हैं ना, तो दास का चाकर पर्यायवाची है। छप्पन, अपेक्ष शब्द का विशेषण, ऑप्शन नंबर ए अपेक्षु, बी है अपे, अपेक्षाधीन, सी है अपेक्षित, डी है अपेक्षित। तेजी में तो छप्पन नंबर प्रश्न का आंसर याद रखिएगा अपेक्षित, अपेक्षा शब्द का विशेषण अपेक्षित। वागजल शब्द का संधि विच्छेद है, ऑप्शन नंबर ए वाक प्लस जाल, बी है वाग प्लस जाल, सी है वाग प्लस जाल और डी है वागा वागजा प्लस ज। तो देखिए वागजल का जो संधि विच्छेद होता है वाक प्लस जल, option number B, sorry option number A वाक प्लस जाल, ऑप्शन नंबर ए वाक प्लस जाल। पूरा शब्द संज्ञा है, ऑप्शन नंबर ए व्यक्तिवाचक, बी जातिवाचक, सी भाववाचक और डी है गुणवाचक। समा प्रवीण, हेलो सर, समा प्रवीण सी बता रहे हैं। आज रात में भी लाइव होगा, ठीक है, मात्र ये अभी एक घंटा लाइव होगा, ज़्यादा नहीं, मात्र अभी एक घंटा ये लाइव होगा। आप लोग का रात में आठ बजे से आज लाइव होगा। तो पूरब शब्द संज्ञा है, ऑप्शन नंबर ए व्यक्तिवाचक, याद रखना है। पूरब शब्द क्या है? तो व्यक्तिवाचक, चीकू ए बता रहे हैं। नेक्स्ट देखिए उनसठ नंबर प्रश्न, उनसठ नंबर प्रश्न सभी देखिए, निम्नलिखित में सर्वनाम कौन है? ऑप्शन नंबर ए यह, राम, भाई, अच्छा। तेजी में एक बार बताइए कि निम्नलिखित में सर्वा सर्वनाम कौन है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सर्वनाम कौन है निम्नलिखित में से? रूपाली, रूपाली सर रात में क्लास होगा। हाँ रात में आठ बजे से क्लास होगा, बिल्कुल होगा, बिल्कुल रात में आठ बजे से क्लास होगा। तो ये देखिए इसमें यह जो है क्या है, तो सर्वनाम है। नेक्स्ट देखिए साठ नंबर, गुणवाचक विशेषण है, ऑप्शन नंबर ए अच्छा, बी एक किलो, सी दो और डी है अधिक। ये प्रश्न बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, चाहे नॉन हिंदी के स्टूडेंट हो या हिंदी के स्टूडेंट हो, सभी के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। गुणवाचक विशेषण इसमें कौन है तेजी में?
चीकू का जवाब भी आ चुका है। तेजी में कमेंट करते रहिएगा, ज़्यादा देर हम वेट नहीं करेंगे आज, डायरेक्ट आंसर बताते हुए 200 प्रश्न अभी करवाने वाले हैं, मात्र 200। तो गुणवाचक विशेषण कौन है? तो इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अच्छा क्या है? तो गुणवाचक विशेषण। नेक्स्ट देखिए, बुद्ध एंड his धम्मा के लेखक, option number A Nalin Virlochan Sharma, B Gunakar Mule, C है भीमराव अंबेडकर, डी है बिरजू महाराज। एक बार तेजी में बताना है सभी को, बुद्ध एंड his धम्मा के लेखक। रूपाली सी। तो बुद्ध एंड his धम्म के लेखक कौन है? तो भीमराव एंड भीमराव अंबेडकर, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न आप लोग को देखना है, एक मिनट। <clears throat> गिरधर लाल सेन साहब की फैक्ट्री में क्या था? Option number A driver, B नौकर, सी किरानी, डी चौकीदार। एक बार तेजी में कमेंट कीजिए और बताइए कि गिरधर लाल सेन साहब की फैक्ट्री में क्या था? तो इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर सी किरानी था। क्या था? तो किरानी, किरानी याद रखिएगा। तिरपन का सी, सॉरी ये जो प्रश्न है इसका सही जवाब सी होगा, तिरपन नहीं था, बासठ का। देखिए नेक्स्ट प्रश्न है कि मनुष्य की पशुता को जितनी बार भी काट दी जाए वह मरना नहीं जानती, यह किस शीर्षक पाठ की कविता है? तेजी में कमेंट करते रहिएगा। ऑप्शन नंबर ए बीस के दांत, बी बहादुर, सी नाखून क्यों बढ़ते हैं, डी मछली। तेजी में कमेंट कीजिए, दोस्तों में बताइएगा। चीकू का जवाब आ चुका है। नेक्स्ट देखिए ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब है। चंद्रगुप्त द्वितीय का व्यक्तिगत व्यक्तिगत नाम क्या था? तो देव, देव याद रखिएगा। चंद्रगुप्त व्यक्ति का, सॉरी चंद्रगुप्त मौर्य का जो चंद्रगुप्त मौर्य जो सॉरी चंद्रगुप्त द्वितीय जो था इसका व्यक्ति नाम, व्यक्तिगत नाम क्या था? तो देव, देव याद रखना है, ठीक है। पैंसठ नंबर प्रश्न देखिए, बहादुर पर चोरी का अपरोध, चोरी का आरोप लगा था कितने रुपए का? ऑप्शन नंबर, अरे यार, बहादुर पर चोरी का आरोप कौन लगा था? ऑप्शन नंबर ए लेखक, बी लेखक की पत्नी, सी है किशोर, डी है रिश्तेदार। तेजी में एक बार कमेंट कीजिए और बताइएगा बहादुर पर चोरी का आरोप कौन लगाता है। और आज ज़्यादा देर ये क्लास अभी नहीं होगा हिंदी का, मात्र एक से डेढ़ घंटा का क्लास होगा, इससे ज़्यादा का नहीं होगा, ठीक है। आठ बजे होगा तो मैथ्स का लाइव क्लास लेंगे, सब्जेक्टिव का जितना भी सब्जेक्टिव पूछा जाएगा एप्लीके एग्जाम में बस वही प्रश्न का। देखिए तो बहादुर पर चोरी का आरोप कौन लगाता है? तो ऑप्शन नंबर डी याद रखिएगा, रिश्तेदार लगाते हैं। नेक्स्ट देखिए छियासठ नंबर प्रश्न, बिरजू महाराज, बिरजू महाराज जो है, अब बिरजू महाराज अपना सबसे बड़ा जज किसको मानते हैं? ऑप्शन नंबर ए अम्मा को, बी बाबूजी को, सी चाचा जी को, डी है दादाजी को। तेजी में एक बार कमेंट कीजिए कि बिरजू महाराज अपने सबसे बड़ा जज किसे मानते हैं? अम्मा को मानते हैं। किसको मानते हैं? तो अम्मा को। सड़सठ नंबर प्रश्न, हिंदुस्तान डांस म्यूजिक कहाँ है? बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ऑप्शन नंबर ए कलकत्ता में, बी है मुंबई में, सी है चेन्नई में और डी है दिल्ली में। तो इसका डायरेक्ट आंसर आप लोग याद रखिएगा कहाँ पर, तो एक बार तेजी में कमेंट कीजिए। कलकत्ता याद रखना है, कहाँ पर? तो कलकत्ता में। नेक्स्ट देखिए अड़सठ नंबर, राम नाम बिनु बिरथे जगी जन्मा शीर्षक कविता के अनुसार ईश्वर के शरण में जाने का अधिकार कौन है? अधिकार कौन रखता है? ऑप्शन नंबर ए जो अहंकारी है, बी जो निराश है, सी जो दुखी है, डी जिसका अंतःकरण निर्मल हो। ठीक है, अड़सठ नंबर प्रश्न जवाब दीजिए सभी लोग। तो अड़सठ का सही जवाब ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, जिसका अंतःकरण निर्मल हो। बिल्कुल। रसखान किस पर सैकड़ों इंद्रलोक निछावर करने की बात करते हैं? ऑप्शन नंबर ए करीलों के कुंज पर, बी है बलराम पर, सी है गोपियों पर और डी है राधा पर। तेजी में कमेंट कीजिए कि रसखान किस पर सैकड़ों इंद्रलोक को न्यौछावर करने की बातें करते हैं। देखिए तो इस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, करीले के कुंज पर। नेक्स्ट देखिए सत्तर नंबर, नादिर शाह के सैनिक ने किसे मार डाला? ऑप्शन नंबर ए गुरु नानक को, बी घनानंद को, सी है रसखान को और डी है तुलसी को। तो एक बार तेजी में बताइएगा कि रसखान नादिर शाह के सैनिक जो है किसे मार डाला। रूपाली का जवाब आ रहा है। देखिए तो नादिर शाह के सैनिक ने किसे मार डाला? चीकू का भी जवाब आ चुका है, तो घनानंद इसका सही जवाब होगा, option number B. Nadir Shah के सैनिक किसको मार डाला था? तो घनानंद को। ठीक है, नेक्स्ट देखिए इकहत्तर, सुमित्रा नंदन पंत रचित भारत शीर्षक कविता कहाँ से संकलित है? तो ये प्रश्न इस बार के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट और VVI है, डायरेक्ट आपके एग्जाम में पूछेगा। ऑप्शन नंबर ए स्वर्णधुर से, बी है ग्राम्या से, सी है युगवानी से, डी है गुंजन से। तो एक बार तेजी में बताइएगा सभी लोग कि सुमित्रा नंदन पंत रचित भारत माता शीर्षक कविता कहाँ से संकलित है। <clears throat> देखिए इस प्रश्न का आंसर आप लोग याद रखिएगा, ऑप्शन नंबर बी ग्राम्या से संकलित है। किससे? तो ग्राम्या से। नेक्स्ट प्रश्न आप लोग देखिए, अज्ञेय किस काव्य धारा के कवि? ऑप्शन नंबर ए छायावाद, बी है प्रयोगवाद, सी है रहस्यवाद, डी है प्रगतिवाद। तेजी में कमेंट करना है और बताना है अज्ञेय किस धारा के कवि है। रूपाली बी बता रहे हैं। देखिए तो बहत्तर नंबर जो प्रश्न है, अज्ञेय किस काव्य धारा के कवि है? ऑप्शन नंबर बी याद रखिएगा, प्रयोगवाद। एक वृक्ष की हत्या शीर्षक पाठ में दूर से कौन ललकारता है? ऑप्शन नंबर ए चोर, बी डाकू, सी है वृक्ष रूपी चौकीदार और डी है शत्रु। ये प्रश्न बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इस बार के लिए, एक बार कमेंट कीजिए और बताइए। आरजेडी राहुल भाई ये बता रहे हैं। अगर आप चैनल पे हैं तो चैनल नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और फ्री पीडीएफ नोट्स या वायरल क्वेश्चन के लिए व्हाट्सएप ग्रुप को अवश्य ज्वाइन कर लीजिए, जो कि डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दिया गया है, नहीं तो ये व्हाट्सएप नंबर है, स्क्रीनशॉट मार लीजिएगा। तो एक वृक्ष की हत्या शीर्षक पाठ में दूर से कौन ललकारता है? तो इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, एक वृक्ष रूपी चौकीदार ललकारता है। नेक्स्ट देखिए, कवि रेनर मारिया रिल्के किसका शानदार लाभदा गिर जाने की बात करता है? ऑप्शन नंबर ए प्रभु का, बी मानव का, सी दानव का, डी भक्त का। यदुवंशी ब्रांड। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और व्हाट्सएप ग्रुप में अवश्य ज्वाइन हो जाइएगा, वहीं पर आपको वायरल क्वेश्चन या फ्री पीडीएफ नोट्स मिलने वाले हैं। ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है, नाम सचिन सर से सेव कर लेना है। जल्दी से स्क्रीनशॉट मारिए। कवि रेनर मारिया रिल्के किसका शानदार लवता गिर जाने की बातें करता है? तो इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा चौहत्तर नंबर प्रश्न का ऑप्शन नंबर ए प्रभु का। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही जवाब होगा। पचहत्तर, ख का उच्चारण स्थान। आपको एक ट्रिक बता रहे हैं, जिंदगी भर याद रहेगा। ट्रिक है अकु विसर्जनिया नाम कंठा, अकु विसर्जनिया नाम कंठा। देखिए अ और क ख ग का जितना भी अंक होता है वह कहाँ से उच्चारण होता है? तो कंठ से। ईचु या सा नाम तालु, ई और चौथा चौथा का जहाँ से उच्चारण होता है तालु से। रीटू रसानम मूर्धा, री और चौथा चौथा का जो उच्चारण स्थान होता है वो मूर्धा से होता है। ऋतु लसानम दंता, री और चौथा चौथा का उच्चारण स्थान जो होता है दंत से होता है। उसके बाद उपपद्मनिया नाम ओष्ठ, उ और प फ प का उच्चारण स्थान ओष्ठ से होता है। उसके बाद एमंगना नाम नासिक च, ए म अंग न, ये सभी का नासिक से उच्चारण होता है, ठीक है, याद रखिएगा। तो पचहत्तर का सही जवाब ऑप्शन नंबर बी कंठ, इसका बिल्कुल सही जवाब है। सरोज शब्द का संधि विच्छेद, ऑप्शन नंबर ए सौ प्लस रोज, बी है सरो प्लस ज, सी है सरह प्लस ज, डी है सर प्लस ओज। तेजी में एक बार कमेंट कीजिए और बताइएगा। सरोज शब्द का संधि विच्छेद बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट और VVI है और आपके एग्जाम में डायरेक्ट पूछेगा ही पूछेगा। तो सरोज शब्द का संधि विच्छेद क्या होता है? तो ऑप्शन नंबर सी याद रखिएगा, सरह प्लस ज, सरोज। नेक्स्ट देखिएगा, इनमें से शुद्ध शब्द कौन है? ऑप्शन नंबर ए छम्मा, सी बी है चिन्ह, सी है छत्र, डी है गणित। एक बार तेजी में कमेंट कीजिएगा, इनमें से शुद्ध शब्द कौन है?
मात्र 26 प्रश्न और करेंगे हम लोग, ज़्यादा प्रश्न नहीं करेंगे आज। रात में उसके बाद हम लोग आठ बजे करेंगे, रात में आठ बजे। सतहत्तर का सही जवाब ऑप्शन नंबर डी, शुद्ध शब्द बस इसमें गणित लिखा हुआ है। सिंधु शब्द कौन संज्ञा? ऑप्शन नंबर ए व्यक्तिवाचक, बी भाववाचक, सी है द्रव्यवाचक, डी है समूहवाचक। एक बार तेजी में बताइए कि सिंधु शब्द क्या है। तेजी में कमेंट कीजिए और बताइए सिंधु शब्द कौन संज्ञा है। अठहत्तर का सही जवाब ऑप्शन नंबर ए व्यक्तिवाचक याद रखिएगा। सिंधु शब्द क्या है तो व्यक्तिवाचक। नियम शब्द का लिंग निर्णय करे। ऑप्शन नंबर ए पुलंग, पुलिंग, बी स्त्रीलिंग, सी उभयलिंग, डी इनमें से कोई नहीं। एक बार तेजी में कमेंट करिए और बताइए कि नियम शब्द का कौन सा लिंग है। रूपाली बी बता रहे हैं। तो देखिए उनासी नंबर जो प्रश्न है इसका सही जवाब होगा नियम शब्द क्या है तो पुल्लिंग है। ऑप्शन नंबर ए चीकू का भी बिल्कुल सही जवाब है, चीकू का। अस्सी नंबर प्रश्न, सभापति का स्त्रीलिंग रूप क्या है? अभा ऑप्शन नंबर ए सभापत्नी, सी है सभानेत्री, डी है समा अध्यक्षी और डी है इनमें से कोई नहीं। तो एक बार तेजी में बताइए कि सभापति का स्त्रीलिंग रूप क्या है। अस्सी का आंसर याद रखिएगा, सभापति का सही जवाब क्या हो जाएगा स्त्रीलिंग रूप तो सभानेत्री। आरजेडी राहुल भाई का बिल्कुल सही जवाब है, रूपाली का सही है। नेक्स्ट देखिए सभी लोग, मैं कल दिल्ली जाऊंगा कौन काल है? ऑप्शन नंबर ए वर्तमान काल, बी भूतकाल, सी भविष्यत काल, डी इनमें से कोई नहीं। तो एक बार तेजी में कमेंट कीजिए और बताइए मैं कल दिल्ली जाऊंगा कौन काल है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट और VVI है। ये प्रश्न जो है इस बार के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। खान कलाम, चीकू। तो फिर हम लोग आठ बजे रात में लाइव मिलेंगे। टोटल अभी सौ प्रश्न कर लेते हैं, ठीक है। आज आठ बजे क्लास होगा, बिल्कुल होगा। तो मैं दिल्ली कल जाऊंगा, देखिए कल लिखा है तो भविष्यत काल हो जाएगा, ठीक है। बिरासी, ग्रह प्रवेश कौन सा समास है? ऑप्शन नंबर ए अव्ययी भाव, बी द्विगु, सी तत्पुरुष और डी है बहुव्रीहि। मात्र अब अठारह प्रश्न करेंगे, इसके बाद लाइव को एंड करेंगे। आज ज़्यादा प्रश्न नहीं करेंगे, ठीक है। इसके बाद रात में आठ बजे करना है। तो बिरासी नंबर प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर सी तत्पुरुष याद रखिएगा। ग्रह प्रवेश तत्पुरुष समास है। सुख शब्द का पर्यायवाची ऑप्शन नंबर ए अधि, बी प्रसन्नता, सी है विलोचन, डी है इहा। तो तिरासी का सही जवाब ऑप्शन नंबर बी याद रखिएगा। देखिए पर्यायवाची ये सब व्याकरण जो है नन हिंदी हो या हिंदी सबका सेम रहेगा, व्याकरण में सेम क्वेश्चन पूछता है हिंदी या नन हिंदी सबका। तो सुख शब्द का पर्यायवाची क्या होता है? तो सुख का होता है प्रसन्नता, यानी कि मिलता जुलता, ठीक है। चौरासी, छूत शब्द का विलोम ऑप्शन नंबर ए स्वच्छ, बी अछूत, सी है सबल, डी है लाघव। एक बार तेजी में कमेंट कीजिए और बताइएगा छूत शब्द का विलोम इस बार के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आरजेडी राहुल भाई, रूपाली, मैथ्स का क्लास होगा, मैथ्स का, मैथ्स का कोशिश करेंगे, मैथ्स का, मैथ्स का भी होगा और उसमें कुछ साइंस का भी ऑब्जेक्टिव रख देंगे, ठीक है। मैथ्स और साइंस दोनों का, मैथ्स प्लस साइंस दोनों रहेगा। मैथ्स को भी ऐड कर लेंगे, साइंस को भी ऐड कर लेंगे। तो छूत शब्द कौन, छूत शब्द का विलोम क्या होगा? चौरासी का ऑप्शन नंबर बी याद रखिएगा, छूत का विलोम अछूत। देखिए नेक्स्ट प्रश्न, दांत काटी रोटी मुहावरे का अर्थ है? ऑप्शन नंबर ए बोलने से रोकना, बी प्रत्यक्ष होना, सी उदास होना, डी गहरी दोस्ती। ये मुहावरा बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, दांत काटी रोटी मुहावरे का अर्थ। रूपाली खान कलाम। पचासी का सही जवाब ऑप्शन नंबर डी, दांत काटी रोटी मुहावरा का अर्थ होता है गहरी दोस्ती। अब बस व्याकरण है, व्याकरण सभी प्रश्नों का जवाब दे दीजिए सभी लोग। उग्र शब्द का विलोम ऑप्शन नंबर ए विकर्ण, बी है सौम्य, सी है व्यय और डी है उत्कृष्ट। मात्र अभी सौ प्रश्न ही करवाएंगे, उसके बाद हम लोग कल करवाएंगे। कल हो सकता है तो सुबह में भी एक लाइव हो जाएगा, सुबह में भी सात या आठ बजे कोशिश करेंगे लाइव ले लेने का, सात या आठ बजे कल सुबह भी हो सकता है तो लाइव ले लेंगे। सारे सब्जेक्ट का मिक्स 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 लाइव रहेगा। बीस क्वेश्चन हिंदी से, बीस क्वेश्चन इंग्लिश से, सॉरी इंग्लिश इंग्लिश से भी रख सकते हैं। बीस पांचों सब्जेक्ट से बीस बीस रहेगा, सौ हो जाएगा, ठीक है। हिंदी में मैथ, इंग्लिश, सामाजिक विज्ञान, साइंस, टोटल सब्जेक्ट से बीस बीस क्वेश्चन कल रहेगा। तो सभी को तैयार रहना है कल सुबह में। तो उग्र शब्द का विलोम क्या होता है? देखिए उग्र का मतलब होता है एकदम गुस्सैला, तो उसका हो जाएगा सौम्य। उग्र का विलोम सौम्य, ऑप्शन नंबर बी याद रखिएगा। नेक्स्ट, श्याम सुंदर कौन सा समास है? श्याम सुंदर कौन सा समास है? ऑप्शन नंबर ए कर्मधारय, बी द्विगु, सी द्वंद्व, डी अव्ययी भाव। रात में भी होगा तो पचास रहेगा मैथ से और पचास हो सकता है तो विज्ञान से क्वेश्चन रखेंगे। गणित में जो है सब्जेक्टिव प्रश्न करवाएंगे, ठीक है। गणित में सब्जेक्टिव प्रश्न करवाएंगे जो कि पूछा हुआ प्रश्न है टोटल। देखिए व्याकरण का जवाब दीजिए, सारे लोग व्याकरण का जवाब दीजिए। व्याकरण जो सभी का सेम रहता है। तो श्याम सुंदर कौन सा मास है? तो इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर ए, श्याम सुंदर कौन सा मास है? तो कर्म धारा याद रखना है। नेक्स्ट देखिए, इनमें कौन शब्द तत्सम है? देखिए तत्सम पूछा है, जो शब्द क्या हो संस्कृत का रूप हो उसे तत्सम बोलते हैं। ऑप्शन नंबर ए लोटा, बी कटोरा, सी कर्पूरी, डी कोयल। तेजी में एक बार बताइए कि इसमें कौन जो शब्द है तत्सम है। और तद्भव समास, सॉरी तत्सम तद्भव वैसे शब्द को बोलते हैं जो कि संस्कृत का बदला हुआ रूप है। देशज वैसा शब्द जो कि बोलचाल के भाषा से हमारे हिंदी में शामिल हो गया। विदेशज तो विदेशों से आकर हमारे हिंदी भाषा में शामिल हो गया हो उसे विदेशज कहते हैं, ठीक है।
Khan Kalam, Chiku, RJD Rahul, Prince, sorry Rupali है। तो इसमें देखिए तत्सम शब्द कौन संस्कृत का, तो कर्पूरी, कर्पूरी इसका सही जवाब हो जाएगा। देखिए लोटा क्या है, तो ये देशज शब्द है, देशज शब्द। कटोरा देशज शब्द है। को, कोयला, कोयला क्या है, तो ये भी जो है विदेशज शब्द है, विदेशज। कोयला जो है कोल से बना है, कोल से, कोल से। नवासी, अंधे में कान्हा राजा लोकोक्ति का अर्थ क्या है, VVI है। ऑप्शन नंबर ए मुखों में कुछ पढ़ा लिखा व्यक्ति, बी पीछे न छोड़ना, सी है प्रतिवाद करना, सी है केवल ब्रह्मवाद का दर्शन करना। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कमेंट कीजिए और बताइएगा कि अंधे में कान, कान्हा राजा का अर्थ क्या होता है। ये VVI क्वेश्चन है, इस बार पूछ सकता है। मालिक बाबू खैरा, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और व्हाट्सएप ग्रुप में जरूर ज्वाइन हो जाइएगा और वहीं पर आपको वायरल क्वेश्चन और फ्री पीडीएफ नोट्स मिलने वाले हैं। तो अंधे में कान्हा राजा लोकोक्ति का अर्थ क्या होता है, तो नवासी का सही जवाब ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, मुखों में कुछ पढ़ा लिखा व्यक्ति। नेक्स्ट देखिए, सादर का विलोम, ऑप्शन नंबर ए निर्लज, बी निरादर, सी दुर्लभ, डी जागरण। तेजी में कमेंट कीजिएगा कि सादर का विलोम क्या होता है। सादर का उल्टा, VVI है सादर का विलोम, तो सादर का विलोम निरादर, ऑप्शन नंबर बी याद रखिए। सादर का विलोम क्या होगा, निरादर। नेक्स्ट देखिए, दसमुख कौन समास है? ऑप्शन नंबर ए बहुव्रीहि, बी तत्पुरुष, सी द्वंद्व, डी अव्ययी भाव। दसमुख, देखिए पहला शब्द को पकड़िए दस, एक बार बताइए तो दसमुख कौन सा समास है? दस मुख हो जिसका, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, दस मुख हो जिसका कौन? तेजी में एक बार कमेंट कीजिए। आरजेडी राहुल भाई, रूपाली, बहुव्रीहि समास याद रखिएगा। इक्यानवे का ऑप्शन नंबर ए याद रखिएगा, बहुव्रीहि समास, दस मुख हो जिसका, यानी क्या, रावण, दशानन रावण, ठीक है। बिरानवे, अपने से बड़े का आदर करना उचित किस सर्वनाम का उदाहरण है? बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि अपने से बड़े का आदर करना उचित है, यह किस सर्वनाम का उदाहरण है? VVI एक बार तेजी में कमेंट कीजिए और बताइएगा, अपने से बड़े का आदर करना उचित है, किस सर्वनाम का उदाहरण है? तारा प्रवीण, रूपाली, चलिए बिरानवे का सही जवाब ऑप्शन नंबर सी निजवाचक, यह निजवाचक सर्वनाम का उदाहरण है। नेक्स्ट देखिए सभी लोग, परीक्षा शब्द का लिंग निर्णय करें। चीकू का भी बिल्कुल, चीकू क्या बता पता नहीं, चलिए डी बता रहे थे। परीक्षा शब्द का लिंग निर्णय कीजिए, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। परीक्षा, बहुत से लोगों को परीक्षा लिखने ही नहीं आता है। एक परीक्षा का मतलब चुड़ैल होता है। ऑप्शन नंबर ए स्त्रीलिंग, बी पुल्लिंग, सी उभयलिंग और डी इनमें से कोई नहीं। तो बताइए कि परीक्षा शब्द का लिंग निर्णय कीजिए। परीक्षा, रूपाली का जवाब आ चुका है। सभी लोग कमेंट कीजिए, परीक्षा शब्द का लिंग निर्णय करना है। चीकू ए बता रहे हैं। तिरानवे नंबर प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर ए याद रखिएगा। तिरानवे का परीक्षा क्या है तो स्त्रीलिंग, परीक्षा क्या है तो स्त्रीलिंग। ये परीक्षा का मतलब क्या होता है तो चुड़ैल। एक परीक्षा का मतलब चुड़ैल होता है, एक परीक्षा का मतलब परीक्षा। चौरानवे, उदय का संधि विच्छेद करिए। उ प्लस दय, बी उद प्लस ए, सी उद प्लस अ और डी है उत प्लस ऐ। तेजी में एक बार कमेंट कीजिए और बताइए उदय शब्द का संधि विच्छेद। उदय शब्द का संधि विच्छेद क्या होगा? ये VVI है। उदय शब्द का संधि विच्छेद करना है। आरजेडी, राहुल भाई, तारा प्रवीण, प्रिंस। तो उदय शब्द का संधि विच्छेद क्या होगा? इसका जो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उत प्लस ए, उत प्लस ए जो है उदय शब्द का संधि विच्छेद है। निवास शब्द में उपसर्ग, ऑप्शन नंबर ए नी, बी है नी, सी है निव, डी है निव। तेजी में एक बार कमेंट कीजिए और बताइएगा निवास शब्द में उपसर्ग क्या है। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इस बार के लिए तो ये प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये प्रश्न बताते हैं आपको कब कब पूछा गया है। 2019 में, 2021 में, 2013 में, 2014 में। ठीक है, तो निवास शब्द में उपसर्ग क्या है? ऑप्शन नंबर ए याद रखिएगा, नी, नी उपसर्ग है। नेक्स्ट देखिए, धरती कब तक घूमेगी शीर्षक पाठ किस चीज का? ऑप्शन नंबर ए खेती का, बी पैदावार का, सी रोटी का, डी रोजी का। इसका डायरेक्ट आंसर याद रखिएगा, धरती कब तक घूमेगी पाठ में किस सवाल का चीज है? तो रोटी का। नेक्स्ट, बल्ली अमाल ने बेटी को ठीक होने के लिए किस मंदिर में मन्नत मांगी? बल्ली अमाल जो है बेटी को ठीक होने के लिए किस मंदिर में जो है मन्नत मांगी? एक बार तेजी में सभी लोग कमेंट कीजिए, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है तो कमेंट करते रहना है सभी को।
हाँ। सही जवाब ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ठीक है, वैदीश्वरन का। ठीक, नेक्स्ट प्रश्न देखिए, कटक शहर को बाढ़ से बचाने के लिए किसने पत्थर का बांध बनवाया था? Option number A Ayati, B Bhim, C Maharaja Ayati Kishori ने, डी है महाराज चंद्रसेन ने। तेजी में एक बार कमेंट कीजिए और बताइएगा कटक शहर को बाढ़ से बचाने के लिए किसने पत्थर का बांध बनवाया था। कमेंट कीजिए, तब तक मैं पानी पी लेता हूँ, ठीक है। देखिए तो इस प्रश्न का आंसर याद रखिएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा महाराजा अयाति किशोरी ने, महाराजा अयाति किशोरी। नेक्स्ट देखिए, नगर शीर्षक पाठ में अम्लराज को कितने नंबर का कमरा दिखलाने के लिए कहा गया? ऑप्शन नंबर ए चालीस नंबर, बी इकतालीस, सी अड़तालीस, डी बयालीस नंबर। तो इसका डायरेक्ट आंसर याद रखिएगा, अम्लराज को जो है कितने नंबर कमरा दिखलाने की बात कही गई है, तो वहां पर जवाब हो जाएगा अड़तालीस नंबर का, अड़तालीस नंबर। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट प्रश्न क्या है, मगम्मा की बहू का नाम क्या था? Option number A Najamma, B है परियम्मा, सी है दिलम्मा, डी है नियम्मा। तो बताना है कि मंगम्मा की बहू का नाम क्या था। तो आंसर याद रखिएगा, मंगम्मा के जो बहू का नाम था नजम्मा, नजम्मा याद रखिएगा। चलिए कम से कम बीस और व्याकरण के क्वेश्चन आप लोगों को करवा देते, बीस व्याकरण के, मात्र व्याकरण के क्वेश्चन करवाएंगे, ठीक है, दूसरा चीज का क्वेश्चन नहीं करवाएंगे, जो सभी के लिए इंपॉर्टेंट है। चलिए यहाँ से कुछ क्वेश्चन कर लेते हैं हम लोग। व्याकरण का क्वेश्चन है, ये सभी के लिए इंपॉर्टेंट है, नन हिंदी में भी यही पूछेगा। बुढ़ापा में कौन सा प्रत्यय है? देखिए प्रत्यय आपको बता देते हैं, प्रत्यय बाद में लगेगा और उपसर्ग पहले, ये आपका नन हिंदी हो या हिंदी दोनों में पूछा जाएगा। ऑप्शन नंबर ए पा, बी है आपा, सी आपा, डी अप। एक बार तेजी में कमेंट कीजिए और बताइए कि बुढ़ापा में कौन सा प्रत्यय लगेगा। बुढ़ापा में कौन सा प्रत्यय लगेगा, तेजी में कमेंट कीजिए सभी लोग। बस व्याकरण आप लोग करते रहिए, बस व्याकरण का क्वेश्चन करवाएंगे, दूसरा चीज का नहीं।
बजरंग गुप्ता भी बता रहे। बजरंग जी अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके व्हाट्सएप ग्रुप में आप लोग जरूर से जरूर ज्वाइन हो जाइए, वहीं पर आपको फ्री पीडीएफ नोट्स या वायरल क्वेश्चंस जो है वहीं पे मिलेंगे। ये नंबर है, स्क्रीनशॉट मार लीजिए और ज्वाइन हो जाइए। तो बुढ़ापा में देखिए कौन सा प्रत्यय है, तो पा प्रत्यय है, ठीक है, बुढ़ापा में पा प्रत्यय है, option number A, option number A जो है इसका सही जवाब है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट प्रश्न, निम्नलिखित शब्द में कौन सा शब्द शुद्ध है? इस प्रश्न का आप लोग सभी लोग कमेंट कीजिए। ऑप्शन नंबर ए उच्छ्वास, बी है उच्छ्वास, सी है उच्छ्वास, डी है उच्छ्वास। तेजी में एक बार सभी, सभी लोग कमेंट कीजिए कि निम्नलिखित शब्द में कौन सा शब्द शुद्ध है। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है तो कमेंट करते रहना है। एक बार कमेंट कीजिए और बताइए कि आखिर इसमें कौन सा शब्द जो है शुद्ध है। मालिक बाबू खैरा ए बता रहे हैं, Rupali B, Bajrang Gupt C, Ranjit Kushwaha ji B. Ranjit Kushwaha ji अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके व्हाट्सएप ग्रुप में अवश्य ज्वाइन हो जाइएगा, वहीं पर आपको फ्री पीडीएफ नोट्स और वायरल क्वेश्चन मिलेंगे। तो 27 का सही जवाब ऑप्शन नंबर बी याद रखिएगा, उच्छ्वास, ऑप्शन नंबर बी सही है। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में कौन सा शब्द जो है शुद्ध है? ऑप्शन नंबर ए चरम उत्कर्ष, बी है चरमोत्कर्ष, सी है चरमो प्लस उत्कर्ष, डी है चर्म प्लस उत्कर्ष। एक बार तेजी में कमेंट कीजिए और बताइएगा कौन सा शब्द जो है शुद्ध है। चीकू खान कलाम, तेजी में बजरंग गुप्त, तारा प्रवीण। जितने भी व्याकरण क्वेश्चन करवा रहे हैं, करवा व्याकरण क्वेश्चन से नंबर बढ़ता है एग्जाम में, ठीक है। व्याकरण पर पकड़ बना लीजिए। रंजीत कुशवाहा जी। तो 28 नंबर प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर ए चर्मो प्लस उत्कर्ष जो है, चर्मोत्कर्ष यह शब्द जो है शुद्ध है। नेक्स्ट देखिएगा, निम्नलिखित वाक्य में कौन सा वाक्य शुद्ध है? ऑप्शन नंबर यह बालक कहाँ जा रहे हैं, बी बच, बच्चा का क्या समाचार है, सी फूलों की एक माला ला दीजिए, डी लता दो चिट्ठी लिखी है। तेजी में एक बार कमेंट कीजिए और बताइए कि निम्नलिखित वाक्य में कौन सा वाक्य शुद्ध है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कमेंट कीजिएगा और बताइएगा कि निम्नलिखित में कौन सा वाक्य शुद्ध है। रूपाली बी बता रहे हैं, अ, मल्लिक बाबू खैरा जी सी बता रहे हैं, रंजीत कुशवाहा, तारा प्रवीण। सुबह में कल 7 से 8 बजे के बीच में पढ़ा सकते हैं, ठीक है। वीडियो भी डालेंगे, 11 बजे आप लोग का एक वीडियो डाले थे, ठीक है। आप लोगों ने अगर नहीं देखा है, नौ, सॉरी 9 बजे वो वीडियो जो डाले थे 10 मिनट का, वो आप लोग देख लीजिएगा। 10 मिनट का वीडियो था, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट। तो निम्नलिखित वाक्य में कौन सा वाक्य शुद्ध है? तो ऑप्शन नंबर सी याद रखिएगा, फूलों की माला ला दीजिए, ऑप्शन नंबर सी।
अक्ल पर पत्थर पड़ना मुहावरे का सही अर्थ क्या है? ऑप्शन नंबर ए प्रतिभावान होना, बी है बुद्धिमान होना, सी है बुद्धि का उपयोग करना, सी है बुद्धि भ्रष्ट होना। तेजी में एक बार कमेंट कीजिएगा और बताइएगा अक्ल पर पत्थर पड़ना मुहावरे का अर्थ क्या है। खान कलाम, तारा प्रवीण, आरजी आरजेडी राहुल भाई, बजरंग गुप्त, रूपाली। तो देखिए अकल पर पत्थर पड़ना मुहावरे का अर्थ होता है बुद्धि भ्रष्ट होना, ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट देखिए, वर्ण के कितने प्रकार होते हैं? ये प्रश्न आपके इम्पोर्टेंट, आपके एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तारा प्रवीण, रंजीत कुशवाहा, सभी लोग तेजी में कमेंट कीजिए। तो रूपाली, राहुल। देखिए इकतीस नंबर प्रश्न का सही जवाब होगा वर्ण के कितने प्रकार होते हैं? तो दो, स्वर्ण वर्ण और व्यंजन वर्ण। याद रखिएगा कौन कौन, तो स्वर वर्ण और व्यंजन वर्ण। स्वर वर्णों की संख्या कितनी है? ऑप्शन नंबर ए दस, बी ग्यारह, सी सत्रह, डी इक्कीस। तेजी में कमेंट कीजिए और बताइए। चलिए बहुत अच्छा, चीकू जी दो बताए हैं। मल्लिक बाबू खैरा अगर दो बताए होंगे तो सही था। स्वर वर्ण की संख्या कितनी होती है? ऑप्शन नंबर ए दस, बी ग्यारह, सी सत्रह, डी इक्कीस। वर्ण जो है दो हैं, स्वर वर्ण और व्यंजन वर्ण। अभी लाइव होगा रात में आठ बजे से लाइव होगा, ठीक है, रात में आठ बजे से। कल सुबह में वीडियो तो पक्का अपलोड हो चुका है, वीडियो अपलोड कर दिए हैं लेकिन आप लोग को नहीं मिला अभी, ठीक है। कोई बात नहीं है, कोई बात नहीं, नहीं पता है तो अभी पता हो जाएगा। तो स्वर वर्णों की जो संख्या होती है कुल जो होती है दस। क्या कमेंट करने के बाद मैं पढ़ लेता हूँ कमेंट। अरे अरे मिस प्रिंट है यहाँ पर यार। स्वर वर्ण की संख्या ग्यारह होती है, स्वर वर्ण की संख्या ग्यारह, ऑप्शन नंबर बी सही है, ठीक है। स्वर वर्ण में कौन कौन आता है बता देते हैं। अ, आ, हर्ष ई, दीर्घ ई, हर्ष उ, दीर्घ उ, री, ए, ऐ, ओ, औ। ये सभी जो क्या आते हैं तो सभी स्वर वर्ण में आते हैं, ठीक है। स्वर वर्ण की संख्या ग्यारह हो जाएगी, स्वर वर्ण की संख्या है ग्यारह। नेक्स्ट देखिए तैंतीस नंबर प्रश्न, व्यंजन वर्ण कितने हैं? व्यंजन वर्ण ऑप्शन नंबर ए सत्ताईस और बी है तीस, सी है तैंतीस। तेजी में एक बार कमेंट कीजिए और बताइएगा कि व्यंजन वर्ण की संख्या कितनी है। ये स्वर वर्ण पता हो गया तो व्यंजन तो पता ही हो जाएगा। तेजी में एक बार बताइए कि व्यंजन वर्ण की संख्या।
तेजी में एक बार कमेंट कीजिए और बताइएगा कि व्यंजन वर्ण की संख्या कितनी होती है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एक बार तेजी में कमेंट कीजिए और बताइए कि व्यंजन वर्ण की संख्या कौन कौन है। देखिए स्वर्ण वर्ण की, देखिए अ आ, अ आ हर्षी दीर्घी हर्षु दीर्घु री तक जो है क्या आता है, री ए आई ओ औ तक टोटल ग्यारह जो है व्यंजन वर्ण है, ठीक है, सॉरी स्वर वर्ण। और व्यंजन वर्ण की संख्या कितनी है तो तैंतीस है, ऑप्शन नंबर सी, व्यंजन वर्ण की संख्या तैंतीस है, याद रखना है। क वर्ण का उच्चारण स्थान ट्रिक आप लोग को दे रहे हैं, पहले बताइए ऑप्शन नंबर ए है दंत, बी तालु, सी नासिका, डी कंठ। अभी यहाँ पर आपको उच्चारण स्थान का ट्रिक बताएंगे, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, चाहे कोई भी हो, हिंदी नॉन हिंदी कोई भी कहीं पर ये प्रयोग कर सकते हैं, ट्रिक है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट। संस्कृत में भी आपका क्वेश्चन बन जाएगा इससे। देखिए क वर्ण का उच्चारण स्थान वैसे कंठ होता है, ठीक है। ट्रिक याद कर लीजिए, ट्रिक क्या है, ट्रिक देखिए क्या है, अ कु वी, एक मिनट, वी सर्ज अनिया नाम, अकु विसर्जनिया नाम। देखिए अकु विसर्जनिया नाम है लास्ट में लिखा हुआ, तो अ क ख और विसर्ग का उच्चारण स्थान क्या होता है तो कंठ होता है। अकु विसर्जनिया नाम कंठ, ठीक है। अकु विसर्जन यानी कि अ क ख ग घ और अंग जो इसमें नहीं लेना है, अंग को छोड़ देना है, तो ये सभी का उच्चारण स्थान क्या हो जाएगा, कंठ। उसके बाद एक ट्रिक आता है, वो भी ट्रिक आप लोग को यहाँ पर लिख देते हैं, होगा तो वीडियो बनाकर, नहीं तो कॉपी पर लिखकर आप लोग को एक छोटा सा वीडियो बनाकर दे देंगे, ये दो से तीन मिनट का। उसके बाद आता है ईचू यसानम तालु, ईचू यसानम तालु, तो उसके बाद ई और चौथा जो जो य, ये सभी का उच्चारण स्थान चौथा जो का पूरा, बस ज्ञ नहीं, और ई, ये सभी का उच्चारण स्थान क्या होता है तो तालु। उसके बाद ट्रिक आता है रीटू रसानम मूर्धा, री टू र सानम, री और टोठो ढ र तलाबे स न का सभी का उच्चारण स्थान क्या होता है तो रीटू रसानम मूर्धा, मूर्धा से उच्चारण स्थान होता है, ठीक है। नहीं समझ में आया तो कोई दिक्कत नहीं है, मैंने एक संस्कृत का वीडियो बनाया था, ठीक है, वहाँ पर ये ट्रिक का वीडियो बनाया हुआ है, अगर वहाँ से भी समझ में नहीं आएगा तो मैं बोर्ड पर आप लोग को बनाकर इसका वीडियो दे दूंगा, दस मिनट का वीडियो, दस मिनट का लगेगा क्योंकि बहुत लंबा टॉपिक है, उच्चारण स्थान वहाँ पर बार बार तोड़ तोड़ कर समझाना पड़ेगा, लंबा टॉपिक है। और यहाँ से पाँच नंबर पक्का इसमें आएगा और पाँच नंबर संस्कृत में, दोनों जगह उच्चारण स्थान से क्वेश्चन पूछता है, ठीक है।
ट्रिक है अकु विसर्जनिया नाम कंठ, अ क ख ग घ याद कर लीजिएगा। अकु विसर्जनिया नाम कंठ, ईचु यसानाम तालु, ऋतु रसानाम मूर्धा, ऋतुलसानाम ऋतुलसानाम दंता, उसके बाद उपपद्मनिया नाम ओष्ठ, एमंगना नाम नासिका च, ए दैतो कंठ तालु, यही ट्रिक है, ठीक है। आप लोग को जब संस्कृत पढ़ाते तो वहाँ पर ये सारा ट्रिक देते, संस्कृत का ही है लेकिन हिंदी में भी सारा यहीं से बन जाता है, ठीक है। तो क का उच्चारण स्थान कंठ हो गया। नेक्स्ट देखिए सौ वर्ण का उच्चारण स्थान, तो ऑप्शन नंबर ए है तालु, बी है नासिका, सी है ओष्ठ, डी है दंत ओष्ठ। तेजी में एक बार कमेंट कीजिए, ठीक है। रूपाली, तेजी में कमेंट कीजिए। उच्चारण स्थान से आपके एग्जाम में पाँच नंबर के क्वेश्चन फिक्स आएँगे, उच्चारण स्थान से आते ही आते हैं, चाहे नॉन हिंदी हो या हिंदी हो। देखिए इसका एक ट्रिक है, ईचू यसानम तालु, ईचू यसानम तालु, इसका ट्रिक है ईचू। देखिए अगर आपके पास कॉपी है तो कॉपी में लिखिए जो मैं बोल रहा हूँ, ईचू यसानम, ईचू यसानम, ईचू यसानम। देखिए यही, ये तालाबे सौ है, ईचू यसानम तालु, ईचू यसानम तालु लिख लीजिए, ईचू यसानम तालु। देखिए यहाँ पर कलर मैं चेंज करूँगा और बताऊंगा, ठीक है, कलर चेंज करके। देखिए यहाँ पर ई, ई का उच्चारण स्थान, च का उच्चारण स्थान, य का उच्चारण स्थान और तलावे स का उच्चारण स्थान। चौथा दादा में जितना भी होगा और ई का और य का और स का किससे उच्चारण स्थान हो जाएगा, तो तालु से, तालु से होगा। तो ट्रिक पे ये पूरा बैठ रहा है, ठीक है। रॉकी रॉक, हेलो सर लिख रहे हैं रॉकी रॉक। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और व्हाट्सएप ग्रुप में से ज्वाइन हो जाइएगा, ये नंबर है, वहीं पर आपको फ्री पीडीएफ नोट्स या वायरल क्वेश्चन मिलेगा, ठीक है। कहीं भी पैसे के चक्कर में नहीं पड़ना है। नेक्स्ट देखिए छत्तीस नंबर प्रश्न, छ और सौ का उच्चारण स्थान, छ और सौ का, तो तलावे सौ का बता दिए तो वहीं से ये बन जाएगा तालु, इसका कर लीजिएगा ईचू यसानम तालु, ठीक है। म का उच्चारण स्थान, देखिए इसका भी अभी ट्रिक बता देंगे। म का उच्चारण स्थान क्या है? ऑप्शन नंबर ए दंत, बी कंठ तालव्य, सी है नासिका और डी है मूर्धा। एक बार बताइए कि इसका सही जवाब क्या होगा। कंठ तालव्य का उच्चारण स्थान, सॉरी म का उच्चारण स्थान क्या होगा? तेजी में एक बार कमेंट कीजिए और बताइए सभी लोग कि म का उच्चारण स्थान क्या होगा।
मेरा सब सरकारी। देखिए ट्रिक क्या है, तो रीटू रसाना मूर्धा री, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, ट्रिक देखिए, ट्रिक है इसका रीटू रसाना मूर्धा री, दूसरा कलर से लिखते हैं लाल से, वहां पर समझाएंगे आपको, इसको छोटा कर लेते हैं। हाँ चलिए देखिए ट्रिक क्या है, री, री टू र सा नाम, रीटू र सा नाम, रीटू रसानम मूर्धा, रीटू रसानम मूर्धा। ट्रिक देखिए रीटू रसानम मूर्धा। अब इसको यहाँ पर बताते हैं कि किसका कहाँ कहाँ से। देखिए री का उच्चारण स्थान, ट का जो नौ को छोड़कर सिर्फ ट ठ ड ढ, बस नौ को छोड़ के, उसके बाद र का उच्चारण स्थान, उसके बाद क्या है, उसका मूर्धन स का उच्चारण स्थान, नौ का उच्चारण स्थान और म का उच्चारण स्थान किससे होता है, तो किससे होता है इस सभी का उच्चारण स्थान, तो मूर्धा से। ऑप्शन नंबर डी याद रखिएगा, रीटू रसानम मूर्धा, ठीक है, रीटू रसानम मूर्धा याद रख लीजिएगा सभी लोग। नासिका नहीं होगा, ये मिसप्रिंट है, यहाँ पे गलत है, ये, ये गलत है, इसको नहीं देखिए। रीटू रसानम मूर्धा ट्रिक है, उससे पे याद कर लीजिएगा। नौ का उच्चारण स्थान देखिए, इसका भी ट्रिक अभी बताएंगे आपको। ऑप्शन नंबर ए दंत, बी नासिका, सी कंठ तालव्य, डी मूर्धा। सभी का जो पंचम वर्ण है, सभी का जो क ख ग घ का पंचम वर्ण, च छ ज का पंचम वर्ण, यानी कि पंचमाक्षर लास्ट अक्षर जो है उसका उच्चारण स्थान क्या होता है। तो तेजी में एक बार कमेंट कीजिए, तेजी में कमेंट कीजिए और बताइए नौ का उच्चारण स्थान क्या है। आज आपको ऐसा ऐसा ट्रिक बताएंगे ना हिंदी संस्कृत, अगर आप लोग जो आपके छोटे भाई बहन है उसको जरूर बताइएगा। इस चैनल के माध्यम से 20 तारीख से जो है बोर्ड पर पढ़ाया जाएगा। जब आप लोग का एग्जाम खत्म हो जाएगा उसके बाद बोर्ड पर डायरेक्ट हम वीडियो बना बना कर बनाए पढ़ाएंगे, ठीक है। तो सभी अपने छोटे भाई बहन को जरूर बताइएगा, ठीक है। या क्लास ट्वेल्थ का भी यहाँ पर क्लास चलेगा आप लोगों का। तो देखिए इसका ट्रिक याद रखिएगा, एमंग ना नाम, ए, अरे यार, ए मंग, ए मंग, सॉरी ये, ये वाला को होता है एमंग ना नाम, एमंग ना नाम, ये नौ तालाबे सो ए मंग, ए मंग ना नाम, एमंग नानाम, ठीक है। देखिए ए प फ ब का म, अंग और तवर्गीय न, टवर्गीय न, तवर्गीय न और प फ ब का म, पवर्गीय म, ठीक है। तो सभी का उच्चारण स्थान क्या होता है? तो एमंग नानाम नासिका च, एमंग नानाम नासिका च, ऑप्शन नंबर बी, ऐसे करके याद रख लीजिएगा, एमंग नानाम नासिका च। अगर थोड़ा भी मजा आ रहा है तो एक बार वीडियो को लाइक कर दीजिए, जितने भी हमारे स्टूडेंट्स ज्वाइन है सभी लोग एक बार लाइक कर दीजिएगा। देखिए ऊ का उच्चारण स्थान, ऑप्शन नंबर ए दंत, बी ओष्ठ, सी है कंठ तालव्य, डी मूर्धा। तेजी में एक बार कमेंट कीजिएगा और बताइएगा कि ऊ का उच्चारण स्थान क्या होता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ऊ का उच्चारण स्थान। अगर आपको मज़ा तनिक भी आ रहा है तो एक बार वीडियो को लाइक कर दीजिए, इससे थोड़ा मुझे मोटिवेशन मिलता है कि आप लोग के बीच है तो आप लोग को मेरा जो पढ़ाया हुआ है अच्छा लग रहा है। देखिए इसका भी एक ट्रिक है, ट्रिक याद कर लीजिए, क्या ट्रिक है? उपपदमनिया नाम ओष्ठ, उपपदमनिया नाम, यहाँ से मीठी जा रहा है यार। उप, देखिए उप लिख लीजिएगा, उसके बाद पद, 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 मनिया नाम, मनिया नाम, मनिया, इधर छूट गया तो इधर लिख देते हैं मनिया, मनिया नाम, नाम। चलिए उपपदमनिया नाम, ठीक है, उपपदमनिया नाम ओष्ठ, उपपदमनिया नाम ओष्ठ, ठीक है, उपपदमनिया नाम, उपपदमनिया नाम, उ प फ ब द म न, किससे? तो ओष्ठ से, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। एक बार वीडियो को लाइक कर दीजिएगा अगर अच्छा लग रहा है तब। हिंदी वर्णों में कुल वर्णों की संख्या, देखिए कुल वर्ण की संख्या बताना है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कमेंट कीजिए और बताइए कि हिंदी वर्णों में जो है कुल वर्णों की संख्या कितनी होती है। एक बार तेजी में सभी लोग बताइए कि हिंदी में जो है कुल वर्णों की संख्या कितनी होती है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए, ठीक है। तो बताइए आप लोग, हिंदी में वर्णों की कुल संख्या कितनी होती है। ये तो इम्पोर्टेंट है, आप लोग खुद से बताइएगा। चलिए बहुत अच्छा, तारा प्रवीण, आरजेडी राहुल भाई, रॉकी खान कलाम, तारा प्रवीण, चीकू मलिक बाबू, खैरा जी। तो 40 नंबर प्रश्न का आंसर आप लोग याद रखिएगा। वर्ण की संख्या चौवालीस, चौवालीस, चालीस नहीं चौवालीस। अ का उच्चारण स्थान, बहुत ट्रिक, इसका भी ट्रिक अभी बताते, इसका ट्रिक आप लोगों को शुरू में बताए थे लेकिन वहाँ पर क्लियर नहीं दिखा था। तो अ का उच्चारण स्थान देखिए, ऑप्शन नंबर पहले आप लोग कमेंट कीजिए एक बार, कंठ, ओष्ठ, कंठ, तालव्य, मूर्धा। एक बार अ का उच्चारण स्थान सभी लोग बताइए तेजी में, अ का उच्चारण स्थान सभी लोग एक बार अ का उच्चारण स्थान बताइए।
रूपाली का जवाब आ चुका है। तेजी में कमेंट कीजिए, उसके बाद हम ट्रिक बताएंगे डायरेक्ट इसका याद करने का। तेजी में, तेजी में चलिए। रॉकी, चीकू, तारा प्रवीण। <clears throat> तो देखिए अ का उच्चारण स्थान जो होता है क्या होता है, गौर से अ कु, अ कु विसर्जनिया नाम, अ कु विसर्ज यानी कि विसर्ग, विसर्ज को विसर्ग बोला जाता है, अकु विसर्ज अनिया नाम, विसर्जनिया नाम, नी या नाम, अकु विसर्जनिया नाम, ठीक है। अकु विसर्जनिया नाम क्या कर लीजिएगा तो कंठ, अकु विसर्जनिया नाम कंठ, कंठ याद कर लीजिएगा। तो देखिए यहाँ पर अ, अ का उच्चारण स्थान और क का उच्चारण स्थान और विसर्ग का उच्चारण स्थान किस चीज से होगा तो कंठ से। ऑप्शन नंबर ए याद कर लीजिएगा, ऑप्शन नंबर ए। क, क, अ और क ख ग घ का पूरा, ठीक है, क ख ग का पूरा, बस अंगा छोड़ के। चलिए नेक्स्ट देखिए बयालीस नंबर प्रश्न, ल का उच्चारण स्थान, इसका भी अभी ट्रिक बताएंगे। ऑप्शन नंबर ए दंत, बी ओष्ठ, सी कंठ, तालव्य, डी मूर्धा। तेजी में कमेंट कीजिए ल का, ल का उच्चारण स्थान। एक बार तेजी में कमेंट कीजिए ल का उच्चारण स्थान। देखिए ल का उच्चारण स्थान कैसे आप लोग याद कीजिएगा, री, ऋतु, ऋतु लसानाम, ऋतु लसानाम क्या तो ऋतु लसानाम दंतः, ऋतु लसानाम दंतः, ठीक है। इसमें क्या ल, त थ द ध और ल, ये सभी का उच्चारण स्थान क्या है तो उच्चारण स्थान होता है कहाँ पर तो दंत से। ऑप्शन नंबर ए याद रखिएगा, ऋतु लसानम दंत, नंबर ए ऋतु लसानम दंत। बहुत ही मजेदार ट्रिक है, याद कर लीजिएगा सभी लोग। देखिए ए और आई का उच्चारण स्थान, ए और आई का उच्चारण स्थान आप लोग को बताए थे क्या, इमंग नानाम, तेजी में कमेंट कीजिएगा ए और आई का उच्चारण स्थान तेजी में। कंठ तालु बी है ओष्ठ दंत, बी है कंठ तालव्य, डी मूर्धा। तेजी में कमेंट कीजिए। तो ए और आई का उच्चारण स्थान जो होता है कंठ तालु होता है, ठीक है, कंठ, कंठ भी होता है और तालु होता है। ये एक दो एक्सेप्शन आते हैं, वैसे भी याद कर लीजिएगा, दो पूछा है तो इसलिए कंठ और तालु दोनों। अंगा का उच्चारण स्थान देखिए, एमंग नानाम, ए म अंग अन, एमंग नानाम, प फ व का भी म, मोस्लाम। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके इस नंबर पे मैसेज जरूर कीजिएगा, यहीं पर आपको फ्री पीडीएफ नोट्स और वायरल क्वेश्चन मिलेगा, व्हाट्सएप से ज्वाइन जरूर हो जाइएगा।
देखिए अंगा का उच्चारण स्थान क्या होता है, एक बार कमेंट करना। ऑप्शन नंबर ए दंत, बी ओष्ठ, बी कंठ तालव्य, सी नासिका, सॉरी सी है कंठ तालव्य, डी नासिका। तो देखिए इसका जो सही जवाब क्या होगा, एमंग नानाम, एमंग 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 ना नाम, एमंग नानाम क्या, नासिका। एमंग नानाम क्या होता है, तो नासिका। ऑप्शन नंबर डी याद रखिएगा, क्या, नासिक। Option number D, option number D. ठीक, अगर याद रहेगा तो आपका उच्चारण स्थान एक भी गलती नहीं होगा, ठीक है। र का उच्चारण स्थान देखिए, तो र का उच्चारण क्या स्थान क्या होता है, ऑप्शन नंबर ए दंत, बी ओष्ठ, सी कंठ तालव्य, डी मूर्धा। तेजी में एक बार कमेंट कीजिए तो बताइए तो र का उच्चारण स्थान क्या होता है। उच्चारण स्थान से पांच नंबर की आपके एग्जाम में हंड्रेड परसेंट पूछेगा, पांच नंबर फिक्स है उच्चारण स्थान से, तो उच्चारण स्थान को अच्छे से पढ़ लीजिए। आप लोग को एक वीडियो बनाकर दे देंगे पाँच मिनट का, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, वीडियो ही बनाकर दे देंगे आप लोग को। देखिए इसका ट्रिक क्या होता है, री री टू रसानम, री टू रसानम, री टू रसानम मूर्धा। तो यहाँ पर री है, ट है और ये र है, योरो लवा वाला था, और ये तालाबे से जब मूर्धन स है, मूर्धन स का उच्चारण स्थान, नौ का उच्चारण स्थान किससे होता है, तो मूर्धा से। ऑप्शन नंबर डी याद रखिएगा, मूर्धा, मूर्धा। स का उच्चारण स्थान, ईचु यसानम क्या होता है, सॉरी अभी पता है रीटू रसानम क्या, तो मूर्धा, अभी बताया ना, रीटू रसानम मूर्धा, रीटू रसानम मूर्धा, बी याद रखिएगा, रीटू रसानम मूर्धा। नेक्स्ट देखिए, ई हर्षी और दीर्घ ई का उच्चारण स्थान, ऑप्शन नंबर ए ओष्ठ, बी नासिका, सी तालु और डी है दंत ओष्ठ। एक बार कमेंट कीजिए और बताइएगा हर्षी और दीर्घ ई का उच्चारण स्थान बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। व्याकरण क्वेश्चन बस कर लीजिए, उसके बाद हम लोग रात में आठ बजे करेंगे। व्याकरण क्वेश्चन इसलिए करवा रहे हैं क्योंकि अगर आपको व्याकरण आएगा तो आपका नंबर बढ़ जाएगा। हिंदी में व्याकरण को आना बहुत ज़रूरी होता है क्योंकि पचास से पचास प्रतिशत जो होता है आधा रहेगा सब्जेक्टिव क्वेश्चन, यानी कि सब्जेक्ट वाला रहेगा, उसके बाद पचास व्याकरण का ऑब्जेक्टिव रहेगा, तो व्याकरण जितना रहेगा उतना ज़्यादा मार्क्स बढ़ जाएगा। सैंतालीस का सही जवाब ऑप्शन नंबर सी याद रखिएगा, तालु, ठीक है। अड़तालीस देखिए, प और व का उच्चारण स्थान, पचास प्रश्न भी करवा के दो प्रश्न करवा के बंद करेंगे, ठीक है। प और व का उच्चारण स्थान, तो ए दंत प्लस ओष्ठ, प का जो उच्चारण होता है स्थान होता है दंत और व का ओष्ठ, वकार से दंतोष्ठम, ये ट्रिक है। सूरदास शब्द कौन सी संज्ञा है, तो सूरदास कौन सी संज्ञा है, तो याद रखिएगा ऑप्शन नंबर ए व्यक्ति का नाम है, तो व्यक्तिवाचक। नेक्स्ट देखिए, स्थिर कौन सी संज्ञा है, तो स्थिर कौन सी संज्ञा है, तो ऑप्शन नंबर बी याद रखिएगा, क्या कौन सी संज्ञा है, तो भाववाचक, ठीक है। तो आज हमने कुल एक घंटा का जो लाइव लिया था, इसमें लगभग हमने डेढ़ सौ से डेढ़ सौ क्या डेढ़ सौ से अधिक लगभग दो सौ प्रश्नों का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन किया है। ये तीसरा पीडीएफ है, यानी कि लगभग 200 प्लस क्वेश्चनों को किया है, ठीक है। बीच में 30 प्रश्न छोड़, छोड़ दिया, तो यानी कि 220, 30 प्रश्न के बाद किया, तो लगभग वही 220 क्वेश्चन मात्र एक घंटा में किया हम लोगों ने। एक घंटा सॉरी एक घंटा 20 मिनट हुआ होगा मात्र, उससे ज़्यादा नहीं। तो आशा करते हैं आपको ये वीडियो अच्छी लग रही है। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके दोस्तों में शेयर करना है। मिलते हैं हम लोग नए वीडियो में एक नए कंटेंट के साथ, एक नए जोश और जुनून के साथ। तब तक के लिए इतना ही, thank you.